एक्चुअल में जब आप Astrology को पढ़ रहे हो और जब आपका बेसिक लेवल है एज पर पराशरी ज्योतिष, जब आप बेसिक में हो अभी, ठीक है, तो कुंडली देखना यहीं से शुरू हो जाता है। बेसिक से ही कुंडली देखना आ जाता है लोगों को। उसके लिए करना क्या है, कुछ नहीं करना है। आपको सारे हाउसेस का पता होना चाहिए, कौन सा हाउस किस चीज को इंडिकेट करता है, किस हाउस में क्या क्या चीजें समाई, वो आपको अगर पता नहीं है तो प्रेडिक्शन करना मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। अब आपके पास अगर क्लाइंट आ रहा है और वो आपसे कहता है कि मेरे करियर के बारे में बताइए, तो आपका जो सबसे पहले ध्यान जाना चाहिए वो टेंथ हाउस में ही जाना चाहिए।
टेंथ हाउस।
दसम जो भाव है वहीं पे आपका सारा का सारा फोकस जाना चाहिए और आपके माइंड में वो हाउस तुरंत नाच जाना चाहिए कि भाई इसका जो क्वेश्चन है वो टेंथ हाउस के विद रिस्पेक्ट। क्लाइंट जब आपके पास आया और आपसे कह रहा है कि मेरी वेल्थ के बारे में बताइए, मतलब कैसे क्वेश्चंस हो सकते हैं, कमा बहुत रहे हैं लेकिन खर्चा जो है वो बहुत हो जा रहा है, बच कुछ नहीं रहा, या और ऐसा क्या करें जिससे हमें और पैसा मिल जाए, या हमारे पास ऑलरेडी पैसा है, पैसे से पैसा कैसे बने, जिसको हम लोग कभी-कभी एक एक्टिव इनकम होती है, है ना, और एक होती है पैसिव इनकम। एक्टिव इनकम क्या होती है, जो आप कुछ अपनी किसी स्किल से, किसी जॉब से, कुछ सर्विसेज दे के, कुछ, कुछ बिजनेस करके जो आप पैसा कमाते हो डायरेक्ट, उसको एक्टिव इनकम कहते हैं। पैसिव इनकम क्या होती है, जब आप अपने कमाए हुए पैसे को या घर में रखे हुए पैसे को और पैसा कमाने के लिए जब आप इन्वेस्ट करते हो, कहीं लगाते हो या पैसे से पैसा कमाने का सोचते हो, उसको हम पैसिव इनकम कहते हैं। अब वो कोई बंदा कहता है कि मेरे को पैसा कमाना है, पैसा मेरे पास रखा है और पैसा कमाना है, या हमारी वेल्थ नहीं टिक रही, पैसा कैसे आएगा, उसके लिए आपका सबसे पहले ध्यान जो जाएगा वो सेकंड हाउस पे ही जाएगा। किसी ने आपसे क्वेश्चन किया कि मेरे एफर्ट्स नहीं लग रहे, मैं कितना भी मेहनत करूं, कितना भी प्रयास करूं, कितनी भी कोशिश करूं, मेरे एफर्ट्स नहीं लग रहे, मैं जितनी मेहनत कर रहा हूं मेरे को रिजल्ट ही नहीं आ रहा उसका, मतलब किस हाउस की बात कर रहा है वो, थर्ड हाउस की बात कर रहा है। या क्लाइंट आता है हमारे यहाँ, चीजें देखता है, चेक करता है, चीजें करता है, और हम उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाते कि वो एक्सप्लेन नहीं कर पाता है, तुरंत निकल जाता है, है ना। तो मतलब मेरे को सफर हो रहा है, मेरे को स्ट्रगल हो रहा है। या भाई की हेल्थ कैसी है, छोटे भाई की, छोटे भाई की हेल्थ नहीं सही रहती है, तो आपका ध्यान थर्ड हाउस पे ही जाना चाहिए। या भाग दौड़ बहुत कर रहे हैं, एफर्ट बहुत डाल रहे हैं, मेहनत बहुत कर रहे हैं, बट उसके परिणाम नहीं दिख रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉब्लम थर्ड हाउस में है।
बात क्लियर हो रही है? कोई आपके पास क्लाइंट आया, आपसे कह रहा है कि भाई मेरी प्रॉपर्टी के बारे में बताइए, या सब कुछ है, घर में शांति नहीं है, सुकून नहीं है, चीजें मिल नहीं रही हैं, बड़ा डिले हो रहा है, घर नहीं बन रहा, व्हीकल नहीं ले पा रहा है, चार साल से सोच रहे हैं सर बट अभी तक हमारे घर में गाड़ी नहीं हुई है। तो इसका मतलब क्या है, वो किस हाउस की बात कर रहा है? फोर्थ हाउस की बात कर रहा है। सुख नहीं है, फोर्थ हाउस की बात कर रहा है। फिर एक क्लाइंट आया आपके पास, वो कह रहा है मेरे बच्चा नहीं हो रहा है, और उसमें भी आपको क्लियर करना है पहले चाइल्ड की बात कर रहे हो या दूसरे चाइल्ड की बात कर रहे हो। अब चाइल्ड में ये होता है, कुछ लोग कहते हैं भाई अबॉर्ट हो गया तो उसको भी काउंट करना है, है ना। कुछ लोग कहते हैं कि भाई पहला बच्चा होने के बाद ही फिर आप दूसरे हाउस पे जाओगे। तो मैं ये आपसे कहूंगा जो वैलिड चीज है और एकदम करेक्ट चीज है वो ये है कि पहला बच्चा फिफ्थ हाउस से ही देखा जाएगा। और पहला बच्चा कौन सा पहला बच्चा, कि जो अबॉर्ट हो गया है दो बार या तीन बार, वो पहला बच्चा जिसने माँ के गर्भ से जन्म लिया और एटलीस्ट एक सांस लिया। सांस जो होती है ना आपकी, ब्रीथ, एटलीस्ट एक सांस लिया हो, उसके बाद वो खत्म हुआ, उसको आप फर्स्ट चाइल्ड बोलोगे। और अगर अबॉर्ट हो गया बच्चा वो काउंट नहीं होता है। अब हमसे प्रॉब्लम क्या होती है, हमसे गलती क्या होती है, हम क्लाइंट से पूछने लगते हैं भाई कितनी बार अबॉर्ट करा लिया, कितनी बार अबॉर्शन करा लिया। पूछने में भी ऑकवर्ड सा लगता है, अच्छा नहीं लगता ये। और कोई क्यों ही आपको बताए कि हमने कितने अबॉर्शंस करवा लिए, वो तो उसके ऊपर था ना। आपका काम क्या है कि आपको पूछना है भाई ऐसा तो कुछ नहीं है कि कोई बच्चा आपका हुआ हो और बेड पे हो, एक्सपायर हो गया हो, इंस्टेंट एक्सपायर हो गया हो, जन्म लेते ही ना रहा हो, वो आप करेक्ट कर सकते हो, बट है ना। तो उसमें भी आप देखोगे भाई कौन से बच्चे की बात करो, अभी पहला एक आग दो हुए हैं कि नहीं हुए हैं, नहीं है। और आज के जो कल्चर है, आज की जो जनरेशन है, वो दो बच्चे से ज्यादा चाहती भी नहीं है। मतलब कोई कोई एक में ही रुक रहा है, कोई दो पे जा रहा है, और कोई अगर तीसरे पे जा रहा है तो वो कुछ और सोच के जा रहा है, उसके माइंड में कुछ और चल रहा है कि भाई दो बेटियां एक बार ट्राई करते हैं शायद बेटा हो जाए। वो सबकी अपनी अपनी मेंटालिटी है, है ना। तो एटलीस्ट एक या दो पे ही लोग अभी हैं, तो आपके माइंड में हो जाना चाहिए भाई पहले बच्चे की बात है तो फिफ्थ हाउस, दूसरे बच्चे की बात है मतलब पहले से छोटा है, आपसे छोटा आपका तीसरा भाव, और आपके बच्चे से छोटा उससे तीसरा भाव, तो सेवंथ हाउस हो गया। आया पहले के बाद ही है ना, पहले से तो छोटा है ना वो, इसलिए वो सेवंथ हाउस हो जाएगा। फिर तीसरे की बात करेंगे तो नाइन्थ हाउस हो जाएगा। और कोई भाग्यशाली महाभाग्यशाली व्यक्ति हो चौथे बच्चे की बात कर रहा है तो फिर इलेवेंथ हाउस पे आप जाओगे। ठीक है, समझ रहे हो? ऐसे ही उस भाव से तीसरे भाव को आप जब काउंट करते हो तो उससे छोटे वाले का पता चल जाता है। तो आपसे कोई बात कर रहा है कि भाई मेरे को याद नहीं रहता, पढ़ रहा हूं तो रिजल्ट्स नहीं आ रहा है, वो भी ट्वेल्थ तक की एजुकेशन के बारे में पता कर रहा है, मेमोरी लॉस हो जा रहा है, दिमाग में चीजें आ नहीं रही हैं, है ना। या मेरा बच्चा मुंह सड़ा सा मुंह बना के बैठा रहता है, कुछ एंटरटेन नहीं करता, या मैं जो है एंटरटेन नहीं कर पा रहा, लोगों से घुल मिल नहीं पा रहा, वो हाउस का रोल जो है वो फिफ्थ हाउस है, उसी के पास ये सब चीजें। शेयर मार्केट से प्रॉफिट नहीं हो रहा, मतलब फिफ्थ हाउस की बात हो रही है। बात समझ पा रहे हैं आप? क्लियर हो रही है बात? सबसे पहला काम क्या है, हम लोग हमेशा एक बात बोलते हैं, जब भी आप पढ़ रहे होंगे, अभी भी पढ़ ही रहे हो, छोटी क्लासेस में जब आप पढ़ रहे होंगे तो हम क्या कहते थे पहले टीचर्स, भाई पहले क्वेश्चन पेपर को बहुत अच्छे से पढ़ना, क्वेश्चन पेपर में ही आंसर छुपा होता है। क्लाइंट जब आपको आपके सामने कोई भी क्वेश्चन करता है उसी में ही आंसर छुपा होता है। और पिताजी बनने की कोशिश शुरू में करना नहीं, या आप उसकी कुंडली के बारे में सब बताने लग जाओ, दो चार छह प्रेडिक्शन ठीक है, नॉर्मल जो बेसिक लेवल पर है उतना ही करो, बाकी उससे एक टास्क लो, क्योंकि ये फिफ्थ हाउस में बहुत सारी चीजें हैं, आप क्या क्या बताओगे उसको। भाई बच्चे की बात भी यहाँ से हो रही है, एंटरटेनमेंट की भी बात हो रही है, खुशी की भी बात हो रही है, एजुकेशन की भी बात हो रही है। अब कोई अपनी बच्चे की पीड़ा लेके आया, अब आप उसको एजुकेशन के बारे में बताने लग जाओगे तो इंटरेस्ट नहीं लेगा ना वो आदमी, तो अपने जो उसका पॉइंट है, पिन पॉइंट जो है, उसी पर ही इंटरेस्ट लेता है। अब आप में से अगर कोई एडवांस आगे करेगा, एडवांस के लिए जाएगा, तो उसमें मैं बता भी दूंगा आपको कि भाई आपके सामने क्लाइंट कौन सा क्वेश्चन लेके आया है, किस हाउस से रिलेटेड क्वेश्चन लेके आया, उसको भी आप क्लैरिफाई कर सकते हो। लेकिन वो एडवांस लेवल की बात है, इस लेवल आपके लेवल पे नहीं है वो। आपके लेवल पे क्या है, आपको सामने से क्वेश्चन पूछना है सामने वाले से कि भाई आप चाहते क्या हो, क्यों कुंडली दिखाना चाहते हो। और इन जनरल 90% लोग अपना क्वेश्चन बोलते हैं क्लाइंट्स, मतलब एस्ट्रोलॉजर्स। बात समझ आ रही है? जब आपने चेक किया कि भाई कौन सा हाउस है, फिफ्थ हाउस, मतलब पहले बच्चे की बात हो रही, एंटरटेनमेंट की बात हो रही मतलब फिफ्थ हाउस, लव की बात हो रही मतलब फिफ्थ हाउस। समझ आ गई बात? ये कुंडली देखना ही बता रहे हैं, आज का सेशन आपका कुंडली कैसे देखेंगे उसी पर ही आधारित, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ हाउस लव एंगल का भी है। आजकल ज्यादातर जो यंगस्टर आपके पास कुंडली दिखाने आएंगे और आपने कहीं अपने को ऑनलाइन रजिस्टर्ड कर लिया किसी आ, मतलब ऐप पे, किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस पर, तो उसमें जो क्वेश्चंस आते हैं रैंडम ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, तो उसमें भी आपको फिफ्थ हाउस ही चेक करना है। पंचम भाव पकड़ोगे तो लव रिलेशंस का पता चल जाएगा, क्योंकि पंचम भाव जो होता है वो प्रेम का होता है। एज पर पराशरी ज्योतिष पंचम भाव इष्ट का भी है। कोई आपसे पूछ रहा है कि भाई मेरे इष्ट कौन है, हम किस देवी देवता की आराधना करें, तो पंचम भाव में जिस भी प्लेनेट की राशि पड़ी होगी उसी इष्ट की आराधना व्यक्ति को करना चाहिए। इसको थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं। अगर एक और आठ नंबर है तो हनुमान जी या कार्तिकेय जी की आराधना करें।
दो और सात है तो किसी देवी की आराधना करें, महालक्ष्मी भी आ सकती हैं उसमें, और उसमें भी अलग अलग वेरिएशंस हैं, एक्सपेक्टेशन क्या है आपकी, और उसमें माँ गौरी भी आती है, पार्वती भी आती है, तो किसी देवी की उपासना आप कर सकते हैं अगर दो और सात नंबर आ रहा है। ठीक है, ये इष्ट देवता की बात हो रही है कि आपके इष्ट देव कौन है। और अगर तीन और छह आ रहा है तो उसका ऑनर होता है बुध, वहां पे आप नारायण की आराधना करेंगे। चार नंबर आ रहा है तो भगवान श्री कृष्ण की आराधना करेंगे। पांच नंबर आ रहा है तो या तो सूर्य की आराधना करेंगे या तो भगवान श्री राम की आराधना करेंगे। नौ और बारह आ रहा है तो भगवान शिव की आराधना करेंगे। और दस और ग्यारह आ रहा है तो ब्रह्म की आराधना या और भी देवी देवता की जो लोग आराधना करते हैं, इसमें खाटू श्याम भी आ जाते हैं। ठीक है, तो दस और ग्यारह में ये मैं एज पर सनातन या हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से बोल रहा हूँ, बाकी और कहीं तो ये है नहीं, उनका तो एक <laughs> सीधा हिसाब किताब, भाई हमें नहीं की आराधना करनी है, अन्य धर्मों में जरूरत भी नहीं है, है ना। और दस ग्यारह माँ काली को भी रिप्रेजेंटेट करता है, लेकिन मोहित जी, मोहित जी देवियां जो भी होती हैं फोर्थ हाउस से देखी जाती है। आपकी कुल देवी कौन होंगी ये फोर्थ हाउस बताएगा, ये आपके चैप्टर में नहीं। लोग पूछते हैं ना मेरी कुल देवी कौन है, तो ये फोर्थ हाउस आपको बताता है कि आपकी कुल देवी कौन होगी, ये फिफ्थ हाउस नहीं बताएगा। कुल का भाव कौन सा है आपको पता है? सेकेंड हाउस आपके कुटुंब का भाव है, जो आपके क्लोज लोग होते हैं। क्लोज में कौन? आप, आपका बच्चा, आपके हस्बैंड और आपके मदर फादर। लेकिन जो आपकी ज्वाइंट फैमिली है, जो आपके एंसेस्ट्रल्स हैं, जो किसी देवी की पूजा करते चले आ रहे हैं, और वो सीक्वेंस वाइज होता है ना, कुल देवी का मतलब क्या है? वो सीक्वेंस वाइज है, मतलब ज्वाइंट फैमिली की बात हो रही है। Joint family fourth house, joint family fourth house है, ज्वाइंट फैमिली सेकंड हाउस नहीं है। ये जो लोग प्रॉपर्टी डिस्प्यूट हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ये जो डिस्प्यूट्स होते हैं ये मैक्सिमम केसेस में फोर्थ हाउस वाले करते हैं, सेकंड हाउस वाले नहीं करते। भाई पिता से तो अपने आप चीजें मिल जाएंगी ना आपको, चाचा से लेने में, ताया से लेने में तब ज्यादा प्रॉब्लम होती, या पिताजी ने ध्यान नहीं दिया, वो चल बसे, अब प्रॉब्लम आ रही है। भाई किसका पिता कौन है ऐसा कोई पिता कि जो अपने दो बच्चे हैं उसके तो दोनों को ना दे? वो तो देगा ही ना, वो तो पहले से ही निर्धारित है। डिस्प्यूट कहाँ पे होता है? डिस्प्यूट वहां पे होता है कि जो आपके ब्लड रिलेशन में रिलेटेड लोग हैं लेकिन आपके बहुत सगे में नहीं है। बात समझ आ रही है? तो मेनली जो डिस्प्यूट्स होते हैं वो चाचा, ताऊ और इन सब में होते हैं। पिता का तो क्लियर होता है, भाई मेरे दो बच्चे हैं उनको दोनों को मिलेगा।
होता है नहीं होता ऐसा? और आपके बच्चे का भी क्लियर है भाई, जो आपके पास चीजें हैं वो आप अपने बच्चे को दे दोगे, उसमें कब्जा करने वाली कोई गुंजाइश ही नहीं बची है, उसमें तो कोई क्लेम बनता ही नहीं किसी चीज का। क्लेम कहाँ बनता है कि आपके भाई कोई एंसेस्ट्रल थे, उनके बच्चे, उनके बच्चे, उनके बच्चे, वो कब्जा करके बैठे हैं, अब आप उनसे केस लड़ रहे हो। हाँ, कुछ केसेस में 20-30, मेरे को लगता है 10-20% केस होगा जो खुद अपने सगे भाई पे या अपनी सगी बुआ पे अपने सगे उसमें करे, है ना, लेकिन ये रेशियो बहुत कम है। इसलिए फोर्थ हाउस जो है वो आपकी ज्वाइंट फैमिली का होगा। ये ऑथेंटिक बात है, मतलब ऐसा मत समझना कि अभिराम ऐसे ही बोल रहा है, ठीक है। मतलब ये जितनी चीजें मैं बोल रहा हूँ प्रॉपर क्लैरिफिकेशन के साथ ही बोल रहा हूँ, करेक्ट। जो अनमैरिड फीमेल्स हैं, जिनका विवाह नहीं हुआ है, एक बार भी जिनका विवाह नहीं हुआ है, या जिनकी पूरी डिपेंडेंसी उनकी अपनी फैमिली से ही है, मतलब कौन सी फैमिली, मदर है ना वाली फैमिली, माता पिता जहां पे आपके थे वो फैमिली से, वो फिर अपना सेकंड हाउस देख सकते। उनके लिए उनका जो घर है वो सेकंड हाउस ही है। वैसे वैसे ससुराल हम लोग कहाँ से देखते हैं, मायका कहाँ से देखते हैं, या किसी मतलब मेल है तो उसका ससुराल एट्थ से देखते हैं, लड़की का मायका एट्थ होता है। लेकिन कोई लड़की की शादी ही नहीं हुई है, है ना, तो उसका जो घर है, मतलब कौन सा मायके वाला जो घर है, मतलब पिता वाला जो घर है, वो सेकंड हाउस ही हो। तो किसी ने आपसे पूछा कि भाई पढ़ाई में मेरा लड़का सही नहीं है, या प्रेम में धोखा मिल रहा है, आज तक एक भी लव अफेयर मेरा सक्सेसफुल नहीं हुआ, <laughs> तो कौन सा पकड़ना है, फिफ्थ हाउस। लव मैरिज की बात कर रहा है तो फिर उस केस में भी आपको फिफ्थ हाउस भी चेक करना। अभी बताऊंगा, दो तीन केस स्टडी देंगे आपको। अभी कहने का मतलब क्या है, ओवरऑल जो बात है वो क्या है कि लव एंगल, एंजॉयमेंट है ना, और चाइल्ड, अनसर्टन गेन और आपकी एजुकेशन ट्वेल्थ तक की, ये फिफ्थ हाउस ही ऑन करता है। जैसे ही आपके माइंड में, जैसे ही क्लाइंट आपको इनकी तरफ एक बार भी इशारा कर रहा है, आपके दिमाग में पंचम भाव नाच जाना चाहिए एक बार में कि भाई इसका पूरा का पूरा जो क्वेश्चन है वो फिफ्थ हाउस के ही इर्द गिर्द है। तो पहला टास्क तो ये होता है ना कि आपको पहले एक्यूरेट पता चल जाए भाई प्रॉब्लम है किस हाउस की, उसके बाद ही फिर आपका वो चालू होगा ना, मतलब कैलकुलेशन तभी तो चालू होगा, फिर कैलकुलेशन चालू होगा, फिर प्रिडिक्शन चालू होगी और फिर सोल्यूशन चालू होगा।
चार स्टेप्स हैं, ठीक है। अब कोई आपसे बात कर रहा है, भाई लिटिगेशन की बात कर रहा है, कोर्ट केस की बात कर रहा है, मुकदमे की बात कर रहा है, शत्रु की बात कर रहा है, ठीक है, पैसा फंस गया, पैसा नहीं रिकवर हो रहा है, पैसा रुक गया है, क्लाइंट पैसा नहीं दे रहा है, ये जो जितने भी तरह के, या कोई चुनाव लड़ने जा रहा है, वो आपसे कुछ पूछ रहा है कि भाई हम विजेता होंगे कि नहीं होंगे, क्योंकि हाउस ऑफ कंपटीशन का हाउस भी सिक्स ही है। कोई बच्चा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, वो आपसे पूछ रहा है कि भाई मेरा एग्जाम कब निकलेगा, निकल भी सकता है, नहीं निकल सकता, हमारे अंदर कैपेबिलिटी है कि नहीं है, वो भी हाउस सिक्स ही, वो भी छठे भाव का प्रश्न, सिक्स हाउस। जो आपका ममाना होता है वो भी छठा भाव होता है, मामे जो है वो सिक्स हाउस से देखे जाते हैं। क्लियर? कोई किसी रोग की बात कर रहा है, कौन सा रोग, क्रॉनिक डिसीज नहीं, नॉर्मल कोई रोग, कि भाई मेरे को पीलिया हो गया है, है ना, जॉन्डिस इसको बोलते हैं, है ना, और जितनी तरह की इन जनरल डिसीज हैं, डेंगू वेंगू सब इसी में आ जाता है, ठीक है, वो भी आप सिक्स से ही देखोगे। डिसीज आप सिक्स से ही देखोगे। जब वो डिसीज आपको बेड पे ले आ दे, तकलीफ दे दे, पेन दे दे, वो क्रॉनिक बन जाए, बढ़ जाए, वो एट। जब तक ऑपरेट होने का टाइम नहीं आ रहा तब तक वो सिक्स ही है, और जब उसका ऑपरेशन बता दिया गया तो फिर एट्थ हो गई। जब ऑपरेशन जुड़ जाएगा, ऑपरेट होना हो जाएगा, इसका मतलब क्रॉनिक चीज है ना। अब सिस्ट है, नॉर्मल है, सिस्ट जो हो जाती है अमूमन सभी को, फीमेल को तो वैसे ही हो जाती है, पथरी वैसे ही सबको, स्टोन वैसे ही सबको हो जाता है। ये जो एक एक चीज मैं आपको बता रहा हूँ, ये जितने भी तरह की सिस्ट हैं, जितने अब कुछ लोग ऐसे आपको मिलेंगे कि पता चला हर दो साल में एक स्टोन हो जा रहा है उनको, ऐसे हैं आपके नोन में कोई, या एक सिस्ट गई दूसरी सिस्ट अपने आप आ गई। मेरे पास एक केस आया था, तो उसमें क्या हो रहा था, एक लड़की, अभी उसकी उम्र कुछ नहीं है, मतलब अठारह से उन्नीस साल है उसकी एज, है ना, और उसके ब्रेस्ट में आज की डेट में उनके मदर फादर मेरे को बता रहे थे कम से कम ट्वेंटी तो इंजरी हो चुकी है, मतलब सिस्ट निकाला गया है, मतलब हर साल एक दो सिस्ट हो जाती है उसमें। आपके सामने शायद केस नहीं होगा, लेकिन मैं जो बता रहा हूँ वो ऑलरेडी कम से कम उन्होंने मेरे को बताया कि सर सिक्सटी के आसपास हो चुकी हैं अभी तक सिस्ट, और ब्रेस्ट के इर्द गिर्द ही रहती हैं वो केवल।
कुछ लोग ऐसे आपको मिलेंगे जिनको स्टोन्स कंटिन्यू हो रहे हैं, मतलब एक कहीं से पथरी हटी दूसरी जगह हो गई, दूसरी जगह हटी तीसरी जगह हो गई, तीसरी जगह हटी चौथी जगह हो गई, पथरी पूरी जिंदगी, पूरी लाइफ पथरीली हो चुकी है, है ना। चट्टानों में वास हो गया, पेड़ में पता नहीं कितने खाए हैं <laughs> पत्थर इधर इधर उधर जा रहे हैं, है ना। ये लोग कहते हैं भाई ये खा रहा हो वो खा रहा हो बाहर का खा रहा हो इसलिए स्टोन हो रहा है, है ना। ये सब कुछ नहीं है। जब किसी व्यक्ति का, अब बात चली है तो बोल दे रहा हूं क्योंकि ये इसका कोई एंगल आप निकाल भी नहीं पाओगे। जब किसी व्यक्ति का शनि बहुत खराब होता है उसी के केस में ये चीजें होंगी। इमीडिएट एक सिंगल रेमेडी करानी है कि भाई उसके शनि से रिलेटेड ही डोनेशंस कराना चालू करो। शनि देव को पकड़ ले। शनि देव को पकड़ने का मतलब कर्म भी सही करे, है ना, दबे कुचले जो लोग हैं उनके साथ किसी तरह का गलत ना करे, और शनि की कुछ रेमेडीज करना चालू करे। सरसों का तेल, लेदर, शूज, तवा, लोहा हो गया ना, चिमटा, कढ़ाई लोहे की, छाता ब्लैक कलर का, किसी का घर चू रहा हो, बह रहा हो, तो उसको जो शेड दी जाती है, तीन, जिसको तीन सेट बोलते हैं ना, जो उसकी औकात हो उसके हिसाब से उसको डोनेशन रिकमेंड कर दीजिए शनि का, और उसका कोई सोल्यूशन नहीं है। गांठ कभी भी बनेगी, स्टोन कोई बनेगा, शनि का ही अस्तित्व होगा। एक दो बार बन रही है तो बहुत खराब नहीं है, पूरी लाइफ में एक दो सिस्ट बन सकती है, नॉर्मल है। एक दो स्टोन्स हो सकते हैं, वो नॉर्मल है। जब अब नॉर्मल सिचुएशन बनेगी तब शनि का काम आएगा वहां। शनि का बहुत बड़ा रोल है इसमें। और अब लोग कहेंगे सर आपके पास तो बड़े बड़े लोग आते होंगे और आप जो रेमेडी देते होंगे काम भी करती होगी। वो मेरे से कंसिस्टेंटली फोर ईयर से जुड़े हैं, ठीक है। कुछ रिजल्ट तो आए हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन वो रोग अभी भी दूर नहीं हो पाए, वो प्रॉब्लम अभी भी है, ठीक है। और जो सिस्ट ट्यूमर का रूप ले लेती है, जो सिस्ट ट्यूमर का रूप ले लेती है, फिर उसमें चीजें और चेंज हो जाती है, उसकी बात अभी हम नहीं करें, वो फिर पूरा कैंसर डिपार्टमेंट आ गया उसमें, ठीक है। तो वो बात अभी की नहीं है आपके, लेकिन आप ये समझ लो नॉर्मल कोई किसी भी तरह की सिस्ट होगी, किसी भी तरह का स्टोन होगा, वो शनि ही है, शनि की रेमेडी ही कारगर है उसमें, ठीक है। आगे बढ़े तो सिक्स हाउस आपके रोग का है, रिपु का है, शत्रु का है, हाउस ऑफ कंपटीशन का है, लिटिगेशन का है, जीत का है, ठीक है। और।
रिकवरी का है, पैसा फंसा है, आपने किसी को दिया है या कहीं से लेना है, ये सारा डिपार्टमेंट सिक्स हाउस। क्लाइंट आपसे इनसे रिलेटेड कुछ भी बोल दे, आपका ध्यान छठे भाव पे तुरंत जाना चाहिए। आपके माइंड में fifth house six house rotate हो जाना चाहिए तुरंत। क्लियर? उसके बाद सेवंथ हाउस। सेवंथ हाउस जो है वो आपके पार्टनर का है, चाहे बिजनेस पार्टनर हो चाहे आपके पार्टनर हो, चाहे बिजनेस की बात करें तो भी, जॉब की कोई बात कर रहा है फिर भी सिक्स हाउस की बात है। कोई कह रहा है नौकरी नहीं लग रही, नौकरी बार बार छूट रही है, या कौन सी नौकरी करे, वहां पे फिर six house. Seventh house marriage का है, पार्टनर्स का है, बिजनेस का है, बिजनेस पार्टनर्स का है। आज की डेट में लोग पूछते हैं कि भाई पार्टनरशिप हम करें कि ना करें, बहुत लोगों के क्वेश्चंस होते हैं। ध्यान रखना, जब तक टेंथ का और सेवंथ का, टेंथ हाउस का और सेवंथ हाउस का एक क्लोज रिलेशन नहीं बनता है, तब तक पार्टनरशिप सक्सेसफुल नहीं होती। पार्टनरशिप तभी सक्सेसफुल होगी जब टेंथ का और सेवंथ का एक क्लोज रिलेशन बनेगा। जब तक इनमें बॉन्डिंग अच्छी नहीं होगी तब तक आपकी पार्टनरशिप चलने वाली नहीं है। अब ये है तो एडवांस का पार्ट, बट थोड़ा बहुत बता देंगे आपको, ठीक है? क्योंकि पार्टनरशिप एक बहुत बड़ा विषय है। मतलब जो आपके पास करोड़ों अरबों रुपए किसी कंपनी में लगाने का सोच के आया है और आपके केवल एक इशारे पे वो प्रिपेयर है कि सर हम आप कहो तो हम करें, ना कहो तो फिर हम पार्टनरशिप की तरफ ना बढ़ें, और आपने एक गलत मिस्टेक कर दी, थोड़ी भी आप अपने दिमाग से आपने पूरी तरह से कैलकुलेशन आप नहीं कर पाए किसी तरह से, और वो पार्टनरशिप उसकी फेल हो गई, तो आपने कितना बड़ा लॉस करा दिया उसको। करा दिया नहीं करा दिया? और ट्रस्ट तो आप पे चले ही जाएगा, दोबारा तो उसको आना नहीं है, लेकिन आपने अपने कर्म भी खराब कर दिए। इसलिए मैं आपको एक बात बोलूंगा, जो Astrology का प्रोफेशन है इसमें बहुत जल्दी शोहरत मिल जाती है, बहुत जल्दी धन मिल जाता है, बहुत जल्दी सक्सेस भी दिखती है, मिलती हुई दिखती है, मिलती है नहीं मिलती वो तो बाद की बात, लेकिन आपके अंदर अगर समझ नहीं है, आपके अंदर अगर सचेतता नहीं है, आपके अगर थोड़े से भी आप कहीं भी आपका फॉल्ट हो रहा है ना एजुकेशन लेवल पर, कैलकुलेशन लेवल पर, तो जितना कमाए नहीं रहोगे उससे ज्यादा लॉस ना कर दोगे। इस बात पर बहुत ध्यान रखना कि jothishi को एक ही काम करना है अपने लाइफ में कि कभी भी आप पर डिपेंडेंट लोगों का अहित नहीं होना चाहिए। आपके मुंह से कोई चीज निकले और बाद में आप उसको कैलकुलेट करो तो वो गलत निकल जाए। इसलिए अपने को इस लेवल पर प्रिपेयर करना होता है, कर्म के लेवल पर, प्रैक्टिस लेवल पर, एजुकेशन लेवल पर। इसलिए बड़े से बड़े एस्ट्रोलॉजर से पढ़ो जहां आपका मन करे, खूब पैसा लगाओ पढ़ाई में। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? मेरे से पढ़ो ना पढ़ो वो सेकंड, मतलब दूसरी बात, लेकिन ज्योतिषी बनना अगर निर्धारित किया है आपने तो आप बड़े से बड़ी जगह पढ़ो जहां आपका मन करे। क्यों पढ़ना है? ताकि जितना पढ़ोगे उतना फीस होती जाएगी, पहली बात। और दूसरी बात, कुछ आपके मुंह से ऐसी चीज ना निकले कि जो उसका पाप कर्म आपके ऊपर हावी हो जाए। उसका लॉस होगा तो हो सकता है उसकी डेस्टिनी भी हो, लेकिन उस, उसकी डेस्टिनी के साथ आप भी तो इंटरलिंक कर गए ना गलत बोल के। और नहीं समझ आ रहा है तो एक बार बोल दो, भैया हम दस मिनट बाद बताएंगे, हम किसी से पूछ के बताएंगे, एक हफ्ते बाद हम बोलेंगे, दो दिन बाद हम बात करेंगे आपसे, एक दिन बाद हम देखेंगे। अपना देख लो, सुन लो, समझ लो, कैलकुलेट कर लो। प्रॉब्लम वहां नहीं है, प्रॉब्लम तब स्टार्ट होगी जब आपसे कैलकुलेशन में फॉल्ट होगा, आपके मुंह से कुछ निकलेगा और वो व्यक्ति आपके कहने अनुसार स्टेप्स ले लेगा, वो वैसे ही अपनी प्लानिंग प्रिपेयर कर लेगा। उसके बाद फिर कोई दिक्कत होगी तो वो आपके ऊपर भी आएगी। समझ पा रहे हैं आप? इसलिए प्रारब्ध कर्म क्या है वो तो भगवान जाने, है ना, और एक अलग कर्म बनाने से बचना, नेगेटिव कर्म। तो जब आपने पूरा समझ ही लिया है कि आपको एस्ट्रोलॉजर बनना है, तो फिर पूरी प्रिपरेशन के साथ कि भाई हमें एजुकेशन लेवल पर भी बहुत अच्छा काम करना है, प्रैक्टिस लेवल पर भी बहुत अच्छा काम करना है, प्रिडिक्शन लेवल पर भी बहुत अच्छा काम करना है, और उससे भी सबसे बड़ी बात भाई क्लाइंट का हमसे ट्रस्ट नहीं जाना चाहिए, क्योंकि हमसे ट्रस्ट जाएगा तो शास्त्र से भी ट्रस्ट जाएगा। ठीक है, तो पैसा तो सेकंड सेकेंडरी है एस्ट्रोलॉजर के लिए। एस्ट्रोलॉजर के आगे पीछे लक्ष्मी जी घूमती हैं, ये रियलिटी है। मतलब जो सही ज्योतिषी हैं उनको आप किसी तरह की कमी नहीं है उनके पास। लक्ष्मी जी उनके आगे पीछे घूमती हैं, क्योंकि गुरु मतलब आप कंसल्टेंसी प्रोफेशन में जा रहे हो, बृहस्पति के गुण आपके अंदर आ गए, नारायण के गुण आ गए एक तरह से, तो लक्ष्मी तो आपके वैसे ही आगे पीछे भागेंगी। लेकिन तो पहले प्योर नारायण बन तो, बात समझ रहे हैं आप? तो पैसे की चिंता कभी ना करना, हमेशा एजुकेशन की चिंता करना, खूब पढ़ने की चिंता करना। पैसा तो पीछे पीछे आएगा आपके। और हम हमेशा, मैं हमेशा मेरे एस्ट्रोलॉजर्स को बोलता हूँ, मतलब जो मेरे से पढ़ने वाले लोग हैं, ज्योतिषी पैसा कमाता नहीं है, पेड़ लगाता है। <laughs> ज्योतिषी पैसा नहीं कमाता है, ज्योतिषी पैसे का पेड़ लगाता है। वो जब चाहेगा हिला लेगा। मान लो सौ क्लाइंट आपके पास हो गए, ऐसे कि आपके एक इशारे पे कुछ भी करने को तैयार है, सौ हो गए, और किसी ने आपको आके बोला कि इतने साल हो गए आपको काम करते हुए, कुछ कर नहीं पाए आप, तो आपने पूछा भाई क्या कर ले, उसने कहा गाड़ी खरीद लो। आपने कहा कितने की गाड़ी हो सकती है, उसने कहा भाई एक करोड़ की तो कम से कम होनी चाहिए। आपने सौ क्लाइंट को फोन किया कि भैया आपका शनि खराब चल रहा है, <laughs> एक लाख रुपए जरा मेरे पास भेजो, मैं कुछ करता हूँ देखता हूँ। आप बैठे बैठे दस लाख मतलब एक करोड़ रुपए आ गए आपके पास, सौ क्लाइंट, कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। बात समझ रहा हूँ? कैश में ले आओ जाके कार, कैश में। तो ट्रस्ट जो होता है ना वो बहुत बड़ी चीज होता है, वो बड़ी मेहनत करके बिल्ड होता है।
समझ पा रहे हैं मेरी बात? या आपसे जुड़ा हुआ आपकी लाइफ में, मतलब 40 साल आप Astrology करते हुए हो गए, आपकी लाइफ में कुछ तो ऐसे लोग होंगे ना, 100-200 लोग जो हाईली सक्सेसफुल हो गए होंगे। आपने 40 साल बाद उनको फोन किया, भैया हमारे से प्रेडिक्शन ले लेके अब तो भगवान ने तुम्हारी बड़ी सुन ली है, कुछ हमारा भी ध्यान रखो। जी गुरुजी बताइए कितना टर्नओवर है? टेन थाउजेंड सी आर। <laughs> ठीक है, कुछ गिफ्ट विफ्ट कर दो। अब दस हजार करोड़ कमाने वाला आदमी क्या ही तुमको छोटा बड़ा भेजेगा टॉफी का कंफर्ट का पैकेट। <laughs> तो हम क्या कमाते हैं एक्चुअल में? एस्ट्रोलॉजर क्या कमाता है या एक्चुअल में टीचर क्या कमाता है? वो विश्वास कमाता है, ट्रस्ट कमाता है, श्रद्धा कमाता है, और वो वो बहुत बड़ी कमाई है, वो छोटी कमाई नहीं है। पैसा तो उसके आगे पीछे घूमता है। मेरे से कोई कह रहा था एक बार आके कि ज्योतिषियों, ज्योतिषी सबका भविष्य बताते हैं, अपना क्यों वो दुनिया के सबसे बड़े आदमी क्यों नहीं बन जा रहे हैं? मैंने कहा भाई वो मेंटल लेवल पे सबसे बड़ा आदमी है। प्रेडिक्शन करने वाला व्यक्ति, मार्गदर्शन करने वाला व्यक्ति ही तो किसी को बड़ा करता है। भाई चाणक्य ने चंद्रगुप्त को बनाया ना, चंद्रगुप्त ने चाणक्य को थोड़ी बनाया है। हमारे यहाँ तो परंपरा रही है, जो मार्गदर्शक रहे वो राजा बनाए। बात समझ रहे हो आप? भगवान श्री राम चाहे जितना चिल्ला ले मैंने रावण को मारा, लेकिन उसके पीछे विश्वामित्र का ही हाथ है, उसके पीछे विश्वामित्र और भगवान परशुराम का हाथ है। परशुराम भगवान ने अगर अपना धनुष ना दिया होता, प्रत्यंचा चढ़ाने के लिए भगवान को दिया था ना, जब उन्होंने एक धनुष तोड़ दिया था भगवान शिव का, तो उन्होंने नारायण का धनुष उठा के दे दिया था उनको। उन्होंने कहा इस पर प्रत्यंचा चढ़ाई, अगर आप चढ़ा देंगे तो आप करेक्ट हो जाएंगे। समझ गए? धनुष उनका था। विश्वामित्र जी ने जो उनके पीछे बाण खत्म ही नहीं होते थे, वो जो एक दिया था ना उनको जिसमें बाण रखे जाते, वो विश्वामित्र ने दिया था। और आपको पता है जो दिव्यास्त्र थे भगवान श्री राम के पास, वो विश्वामित्र जी ने दिए थे। वो भगवान राम जी ने कहीं से अर्न नहीं किया था। वो उन्होंने जब ताड़का को मारने के लिए दशरथ से दो चार दस दिन के लिए, एक महीने के लिए भगवान श्री राम को मांगा था, तो उससे पहले उन्होंने अपने सारे अस्त्र दे दिए थे। उन्होंने जितना भी उनके पास जो कुछ भी मटेरियल था वो सब उन्होंने भगवान श्री राम को दे दिया। और उन्होंने कहा अब ये तुम्हारे पास प्रॉपर वीपन्स है, नारायण अस्त्र भी है, ब्रह्मास्त्र भी है, पशुपतास्त्र अस्त्र भी है, इंद्र का भी अस्त्र है, और तुम्हारे पास ये जो मैं एक दे रहा हूं इससे कभी बाण खत्म ही नहीं होंगे। अब बताओ भगवान श्री राम इतनी बड़ी लंका में चढ़ाई कर दिए, इतने सारे बानरों को लेकर, उनको तीर बनाना थोड़ी आता था। <laughs> कहाँ से तीर बनता इतना, बनता कहीं?
तो हम भले बोले भगवान श्री राम ने रावण का वध किया, लेकिन उसके पीछे जो ताकत थी वो संतों की थी, उसके पीछे जो ताकत थी वो मार्गदर्शकों की थी, उसके पीछे जो ताकत थी वो दिव्य पुरुषों की थी, महापुरुषों की थी, थी कि नहीं थी? ऐसे ही जब कोई व्यक्ति बहुत हाईली सक्सेसफुल होता है उसके पीछे कंसल्टेंट होता है, और जितने सक्सेसफुल लोग हैं केस स्टडी उठा के देखो, उनके एक, एक प्रॉपर कंसल्टेंट हैं, वो जो कहते हैं वही करते हैं वो, और वो एस्ट्रोलॉजर के रूप में भी हैं, गुरुओं के रूप में भी हैं। रियलिटी बोल रहा हूं आपसे। और ये छोटे लोगों को समझ नहीं आएगा जो अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर रहे हैं ना, उनका काम ही यही है कि कौन सा सलमान खान किसी से कुंडली दिखा के कुछ करता होगा। आपको पता है अभी सलार का टीजर रिलीज हुआ है, सलार एक मूवी आने वाली है प्रभास की, उसका टीजर रिलीज हुआ है सुबह पांच बजे। मतलब पूरी दुनिया जो है वो बारह बजे दोपहर में या बारह बजे रात में टीजर या ट्रेलर लॉन्च करती है, उसने सुबह साढ़े पांच बजे लॉन्च किया। एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शंस हैं सारी। आपको पता है कि बिना तिथि के पिक्चर तक लॉन्च नहीं होती है, वो भी एस्ट्रोलॉजर कंफर्म करते हैं, जिस दिन स्टार्ट होगी उस दिन भी पूरी पूजा होगी। समझ पा रहे हो कुछ? ये जो Astrology को फॉलो करने वाले लोग हैं ना, वो सक्सेसफुल लोग हैं, छोटे लोग नहीं है। और जो लोग कहें कि भाई ज्योतिष कुछ नहीं होता, तो उसको कहो भाई तुझे कुछ करना नहीं है, तेरे लिए कुछ नहीं है, जिसे कुछ करना होगा वो आएगा मेरे पास। समझ रहे हैं? तो कहने का मतलब क्या है, एस्ट्रोलॉजर अर्न क्या करता है, पैसा अर्न नहीं करता वो कभी भी, वो उसके पीछे पैसा है, पैसा उसके साथ साथ मतलब उसको पैसे का नहीं सोचना, उसको काम का सोचना है, उसको क्लाइंट का भला सोचना है। और फिर वो ट्रस्ट के रूप में इतना बड़ा हो जाता है कि वो क्लाइंट उसको सब कुछ देने के लिए खड़ा रहता है, और वो तब भी मना करता रहता नहीं भाई ठीक है, भगवान की कृपा से सब कुछ है हमारे पास। बात समझ रहे हैं आप? और आपके पास भी कभी कमी नहीं रहेगी। बट एक चीज का ध्यान रखना है हमेशा कि आपको हाईली एजुकेटेड होना है। आप जिस फील्ड में खड़े हो, अगर आपने Astrology पढ़ने का सोचा है, एस्ट्रोलॉजर बनने का सोचा है, आपकी तरफ से कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। जितना बेस्ट से बेस्ट पढ़ना है पढ़ो, जितनी प्रैक्टिस करनी है करो, वो सब आपको रिटर्न होगी एक दिन में केवल। क्लियर हो गई बात? चलिए, अगर सिक्स हाउस की बात हो रही है तो ये चीजें हो गई। सेवंथ हाउस आपका बिजनेस, आपके स्पाउस, आपके बिजनेस पार्टनर्स, आपकी डे टू डे लाइफ कैसी होगी उसको भी इंडिकेट करो। रोजमर्रा की जिंदगी सेवंथ हाउस। आपके जो क्लाइंट्स होते हैं वो भी सेवंथ हाउस ही होता है। क्लियर? ठीक है। एट्थ हाउस, एट्थ हाउस आफतों का है।
jothishi के पास सबसे ज्यादा कंसल्टेंसी या क्लाइंट तब आते हैं जब या तो उसकी कुंडली में राहु की दशा अंतर्दशा चल रही है, क्योंकि जब तक जब कंफ्यूजन <laughs> होगा तभी वो किसी के पास जाएगा। एट्थ हाउस या कुछ सडन चेंजेस हो जाए उसकी लाइफ में। शादी भले वो पंडित से ना विचार के कर ले, लेकिन जब डाइवोर्स की नौबत आएगी ना तो jothishi नजर आएगा उसको। आपने जो एक्सपेक्टेशन करी और वो फुलफिल नहीं हुई तब jothishi याद आता है। जब भी आप किसी व्यक्ति को देखोगे आपके पास आया है और आपके सामने उसको आपकी बहुत नीड लगी और पूरी जिंदगी में वो कभी माना ही नहीं है इन सब चीजों को, और आज उसको दस लोगों ने धक्का दिया कि भाई एक बार कुंडली दिखा के देख लो, तो उसकी जो फटे हाल स्थिति है वो अष्टम भाव के कारण ही आती है। जब आपका सोचा हुआ, आपका करा हुआ, आपका मार्क किया हुआ, आपकी चाही हुई कोई चीज जब आपसे दूर होना चालू होती है तो फिर एस्ट्रोलॉजर याद आता है, फिर jothishi याद आता है। समझ गए आप? कोई आप ज्योतिष को ना मानते हो, आपका जो फेवरेट पर्सन हो घर में उसको कोई दिक्कत आ जाए, डॉक्टर बोल दे भैया सात दिन से ज्यादा नहीं चलेंगे, उसी समय सारी पूजा पाठ पूरी जिंदगी की हो जाती है आदमी। बात समझ रहे हैं आप? और फिर पूरी जिंदगी को सत्यनारायण की कथा भी ना सुने, सब याद आ जाएंगे, सारे देवता याद आ जाएंगे। कोई कहे भैया हनुमान जी छूट रहे हैं, भैया वो भी कर दो <laughs> कर दो। एट्थ हाउस क्या है? एट्थ हाउस चेंजमेंट का है, पेन का है, पीड़ा का घर है। और एट्थ हाउस एक्चुअल में जो प्रोफेशन को रिप्रेजेंटेट करता है वो एस्ट्रोलॉजर प्रोफेशन ही है। तो आपके पास कौन लोग आते हैं? आपके पास एस्ट्रोलॉजर्स के पास कौन लोग आते हैं? एस्ट्रोलॉजर्स के पास दुखी लोग आते हैं। परेशानी में होगा तो आएगा jothishi के पास, पेन आएगा तो आएगा। मतलब हमारा प्रोफेशन कैसे चल रहा है? किसी के संकट से चल रहा है <laughs> किसी के परेशान होने से चल रहा है। तो मेरे को एक jothishi मिले, मैंने कहा क्या, मेरे से कह रहे थे, हंसी में कह रहे थे कि हमने कहा बड़ी पूजा पाठ इस समय आप करने लगे, बोले भगवान से रोज मंगा रहे, भगवान दूसरों को खूब पीड़ा तो मेरे पास आए। <laughs> हंसी में कह रहे थे, और बड़े अच्छे एस्ट्रोलॉजर भी हैं। तो मेरे से कह रहे थे यार सुबह से हमने थोड़ी प्रार्थना चेंज करी है, क्लाइंट बहुत आने लगे। हमने कहा क्या प्रार्थना चेंज करी? मतलब थोड़ा सा सिनेरियो चेंज किया, भगवान दूसरों को पीड़ा दो ज्यादा से ज्यादा और लोग मेरे पास आए, तो जब तक पीड़ा नहीं दोगे तब तक आएंगे नहीं। <laughs> आपको नहीं करना, विनोद में बोल रहा हूँ, ये ये उन्होंने ऐसे बोला था, मजाक में बोला था, ठीक है। मतलब क्या होगा, आप जिस प्रोफेशन से रिलेटेड हो वही पर्सन आपके पास आते हैं। कोई मार्केटिंग एजेंसी का अगर काम कर रहा है तो आपको पता है मार्केटिंग एजेंसी थर्ड हाउस है, आपके पास कब आएगा वो? जब उसको मार्केटिंग करानी हो।
कोई फोर्थ हाउस का काम कर रहा है, लग्जरी का, व्हीकल का, उसका, वो कब आएगा आपके पास? जब उसको घर चाहिए होगा। घर का काम कर रहा हो, प्रॉपर्टी डीलर हो, प्रॉपर्टी चाहिए। गाड़ी का काम कर रहा हो तो उसको गाड़ी चाहिए। जब जिस चीज की नीड होगी वो व्यक्ति उसी के पास खड़ा होगा। तो एस्ट्रोलॉजर के पास कब आएगा? जब विपत्ति आएगी, परेशानी आएगी, हाथ पैर टूटेगा। एक बार टूटेगा तो डॉक्टर के पास जाएगा, दूसरी बार टूटेगा पता नहीं क्या हो रहा है सर बार बार। अभी उस दिन गया बैल ने मार दिया, परसों गए गाड़ी भिड़ गई, नरसों गए ई रिक्शे वाले ने गिरा दिया, आपने कहा अब बाइक से भी नहीं चलेंगे, कार से भी नहीं चलेंगे, ई रिक्शा में बैठे तो ई रिक्शा से भी गिर गए, सर फट गया, थोड़ा बच्चा था जो। <laughs> अब आप बताइए क्या खराब चल रहा है मेरी जिंदगी में? कौन सा हाउस? एट्थ। तो बिजनेस, एस्ट्रोलॉजर का बिजनेस कैसे चलता है? एट्थ हाउस से चलता है। फैक्टफुल तो बात यही है। <laughs> अब कोई कुछ भी बोले, बात समझ रहे हैं आप? तो अब क्या है, दुनिया की जितनी परेशानियां हैं वो सब एट्थ हाउस ऑन करता है। कोई कह रहा है इंजरी होनी है तो भी एट्थ हाउस, हॉस्पिटलाइजेशन की स्थिति बन रही है, क्रॉनिक डिसीज हो गई है, एट्थ हाउस, हाथ पैर टूट गया है, एट्थ हाउस, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी नहीं मिल रही है, एट्थ हाउस, इंश्योरेंस का पैसा नहीं मिल रहा है, एट्थ हाउस, कुछ एकदम से चेंज हो गया, अनहैपनिंग हो गई है, विदाउट एक्सपेक्टेशन हो गया है, एट्थ हाउस। ठीक है, तो अष्टम भाव जब किसी की कुंडली में ऑपरेट करता है, या अष्टमेश की दशा अंतर्दशा आती है, या अष्टम अष्टम भाव का कोई भी इंटरलिंक किसी भी दशा अंतर्दशा के साथ आती है, तो वो व्यक्ति एस्ट्रोलॉजर के पास ही खड़ा होता है। ठीक है, या तांत्रिक के पास खड़ा होता है। कुछ जिनको इंस्टेंट चाहिए वो तांत्रिक के पास भी जाते हैं। मतलब डिपार्टमेंट तो अष्टम ही है ना दोनों, ऑकल्ट मतलब सब कुछ आ गया उसमें। इतनी जितनी भी चीजों की मैंने बात करी वो सारा का सारा सिनेरियो एट्थ हाउस का है। क्लियर हो गया? और हाँ, अष्टम भाव मृत्यु का नहीं है, मृत्यु तक जाने का। अभी मैंने एक बात बोला कि भाई डॉक्टर ये बोल दे कि भाई बचाना बहुत मुश्किल है, कुछ नहीं हो सकता, भगवान का नाम लो। और बड़े हॉस्पिटल्स में ये होता भी है, बड़े हॉस्पिटल में डॉक्टर बोल देते हैं भाई ये करिए पहले, आप भगवान की शरण में जाइए, हम कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, तो उस केस में भी अष्टम भाव ही ऑपरेट करता है। फिर एस्ट्रोलॉजर एडवाइस करता है कि भाई आप महामृत्युंजय जप करा लीजिए, नारायण कवच करा दीजिए, कुछ ऐसा करा लीजिए जिससे आपकी लाइफ में थोड़ी प्रोग्रेसिव हो जाए लाइफ आप। ठीक है, तो रेमेडी वाला जो आपका सेशन होगा उसमें कुछ इन जनरल रेमेडी हम बताएंगे कि रेमेडी प्लान कैसे करते हैं आपके बेसिक लेवल से रिलेटेड। कुछ चीजें मैं एडवांस में देता हूं, उसमें से दो चार चीजें, मतलब वैसे तो बहुत सारी चीजें देते हैं एडवांस में, दो चार छह चीजें हम आपको बता देंगे जो आपके बहुत महत्वपूर्ण होंगी आपके लिए। ठीक है, वो रेमेडी डिजाइन नहीं होती है, वो रेमेडी जब किसी का ऑलरेडी डिजाइन हो चुका है समस्या, उस पर कारगर होती है। ठीक है, और कोई पीएचडी करने का बोल रहा है, स्कॉलर होने का बोल रहा है, उस केस में भी आपको एट्थ हाउस पे जाना पड़ेगा। ठीक है। नाइन्थ हाउस, नवम भाव। नवम भाव किस चीज का है? देशाटन का भाव है, मतलब जो दूर की यात्राएं होती हैं वो नाइन्थ हाउस के विद रिस्पेक्ट। कंसल्टेंसी का हाउस है, गाइडेंस का हाउस है, हायर एजुकेशन का हाउस है, पिता का हाउस है, फॉर्च्यून का हाउस है, जिसको लक का भाव भी बोलते हैं, भाग्य भाव। इनसे रिलेटेड कोई चीज होगी तो वो नाइन्थ हाउस से दिखेगी। टेंथ हाउस आपके बॉस का है, आपके सक्सेस का है, आपके स्टेटस का है। मैं फिर से एक बात बोलूंगा, आपके स्टेटस का हाउस होता है एट्थ, टेंथ। जब कोई व्यक्ति आपसे झुक के मिलना पसंद करता है या आपका कद इतना बड़ा होता है कि उसकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती, वो एट्थ, वो टेंथ हाउस है। और जो फॉलोवर्स होते हैं वो सेवंथ हाउस है। जिनके फॉलोवर बहुत ज्यादा होंगे वो सेवंथ हाउस की बात हो रही है वहां। तो कह रहा भाई मेरे फॉलोवर नहीं बढ़ रहे हैं इंस्टाग्राम में कहीं पे, तो मतलब सेवंथ हाउस की बात हो रही है। कोई कह रहा भाई मेरा स्टेटस नहीं बढ़ रहा है, प्रमोशन नहीं हो रहा है, वहां पे टेंथ हाउस की बात हो रही है, मान सम्मान नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो वहां पे टेंथ हाउस की बात। इलेवेंथ हाउस क्या है? आपके टर्नओवर का है, सोशल सर्कल का है, एनजीओस का है, चैरिटेबल ट्रस्ट का है, आपके फ्रेंड्स का है, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी का है, विश हाउस बोलते हैं इसको। आप जो चाहते हैं अगर वो पूरा नहीं हो रहा है, इसका मतलब इलेवेंथ हाउस की बात है। कोई आया मेरी बेटी की शादी नहीं हो पा रही है सर, तो मतलब इलेवेंथ हाउस में कुछ प्रॉब्लम, भाई जो इच्छा कर रही वो पूरी नहीं हुई। बात समझ रहे हैं आप? तो बेटी की तो कुंडली देखनी है, साथ में उनकी भी कुंडली देखनी है कि जिन्होंने ये पूछा है। विश फुलफिलमेंट का हाउस भी इलेवेंथ होता है। क्लियर हो गया? ट्वेल्थ हाउस हर प्रकार के इन्वेस्टमेंट्स का है और हर प्रकार के लॉसेस का, वो है आपका ट्वेल्थ हाउस। अगर कोई कह रहा है क्या ये टाइम इन्वेस्टमेंट करने का है, तो फिर आपको ट्वेल्थ हाउस देखना पड़ेगा। क्लियर? हॉस्पिटलाइजेशन का, जेल यात्रा का, ये सब चीजों का हाउस है ट्वेल्थ। ठीक है, क्लियर हो गया यहां तक? नींद का भाव भी बारहवां है, यस। ब्लड प्लेजर का भी हाउस ट्वेल्थ ही है।
जितने प्रकार के अनैतिक संबंध बनते हैं उसका जो भाव है वो है आठवां। कोई कह रहा मेरे पति का चक्कर किसी के साथ है, पत्नी का चक्कर किसी के साथ है, वो तब तक संभव नहीं हो सकता जब तक सेवंथ लॉर्ड का कनेक्शन एट्थ के साथ किसी तरह से ना बने, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। क्लियर हो रही है बात? एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स को इंडिकेट करता है सेवंथ का एट्थ हाउस से कनेक्शन बन जाना। क्लियर हो गई ये बात? ठीक है, यहां तक कोई डाउट? पहला काम क्या है? पहला काम आपको क्वेश्चन पूछना है, पहला काम क्वेश्चन पर कंसंट्रेट करना है। अब दूसरा काम क्या है? चार प्रकार के संबंध होते हैं प्लैनेट्स के। जब ग्रह किसी ग्रह के साथ बैठता है तो वो युति वाला संबंध होता है। संबंध पढ़ाए हैं आपको? पढ़ाए हैं ना? कुछ किसी क्लास में पढ़ाया है, किसी क्लास में पढ़ाया, चेक करना। जब कोई प्लेनेट किसी प्लेनेट के साथ बैठता है तो वो युति का संबंध बनाता है। जब कोई प्लेनेट किसी प्लेनेट को देख रहा होता है तो उसको दृष्टि संबंध बोलते हैं। जब कोई प्लेनेट किसी प्लेनेट के एक्सचेंज में होता है, वो उसकी राशि में बैठ जाए, वो उसकी राशि में बैठ जाए, तो वो एक्सचेंज के साथ संबंध बनाता है, राशि परिवर्तन करना जिसे कहते हैं, तो भी वो संबंध बनाता है। ठीक है। और एक संबंध बनता है जब उनका नक्षत्र एक्सचेंज होता है, किसी भी प्लेनेट का नक्षत्र कोई प्लेनेट बन जाए और उस प्लेनेट का नक्षत्र वो बन जाए, तो भी दो प्लेनेट्स के बीच में रिलेशंस बिल्ड हो जाए। चार तरीके से कोई ग्रह किसी ग्रह के साथ संबंध बनाता है। अब कोई व्यक्ति आपसे पूछने आया कि भाई मेरा प्रोफेशन क्या होना चाहिए, तो आपको देखना है कि भाई टेंथ लॉर्ड कुंडली में कहाँ बैठा, किस हाउस में बैठा। आपके चार्ट में टेंथ लॉर्ड जिस हाउस में बैठा होगा आपका प्रोफेशन उसी हाउस से रिलेटेड होगा। साथ ही साथ जरूरी नहीं है कि वो वहां पे केवल जाके बैठा हो, अकेला बैठा है, कोई नहीं देख रहा, किसी के साथ नहीं है, कोई एक्सचेंज नहीं है, तो, तो आपको वही घर उठा लेना है सीधे। ये प्रोफेशन की बात हो रही है, ठीक है। अब सामने वाला आपसे पूछ रहा है अब अब उसमें सिचुएशन और बन गई, क्या बन गई कि भाई युति भी आ रही है, युति के साथ कुछ हाउसेस आ रहे हैं, भाई किसी प्लेनेट के साथ युति बनी है तो उसके साथ कुछ हाउसेस आ रहे हैं, और उन हाउसेस को भी आपको ध्यान देना है कि भाई और कौन कौन से हाउस का जुड़ाव हो रहा है। कोई एक्सचेंज भी है तो उस हाउस का भी जुड़ाव हो गया, कोई ग्रह देख रहा है उस ग्रह के भी जो हाउसेस है उनका भी जुड़ाव हो गया। तो आपके टेंथ हाउस में जिस हाउस में वो प्लेनेट बैठा वो हाउस भी एक्टिव हो गया, जिसके साथ वो प्लेनेट युति में गया उसके घर भी एक्टिव हो गए, जिसके साथ एक्सचेंज में गया वो घर भी एक्टिव हो गया, और जिस ग्रह ने उस ग्रह को देखा तो वो देखने वाला जो प्लेनेट है उसके घर भी एक्टिव हो गए आपके करियर की। आपको क्या करना, उन घर को मार्क, उन घरों को मार्क कर लेना, उन हाउसेस को मार्क कर लेना। फिर आपको सूर्य कुंडली देखना है, साथ ही साथ चंद्र कुंडली देखना है। चंद्र कुंडली क्यों देखना है? क्योंकि आपका जो का, देखो लगन कुंडली जो होती है वो फिजिक की कुंडली होती है। आपका पोटेंशियल किस काम को करने का है, कौन सा पोटेंशियल? Physical potential. Physical potential है कि नहीं है आपके अंदर? और फिजिकल पोटेंशियल है तो किस हाउस को करने का, किस किस काम को करने का फिजिकल पोटेंशियल? चेयर पे ही बैठने को बोलो, तीन घंटे क्लास को ही लेने को बोलो, हर आदमी ले सकता है क्लास? नहीं ले सकता। ऊब जाता है आदमी, पांच मिनट एक जगह बैठता ऊब जाता है, उसको तुरंत ईयरफोन चाहिए, ईयरबड चाहिए, कुछ ना कुछ चाहिए। कोई किसी को फील्ड वर्क ही पसंद है, किसी को सीट वर्क ही पसंद है, किसी को मेंटल वर्क ही पसंद है। तो लगन कुंडली क्या करती है? लगन कुंडली, अब लोग कहते हैं ना भाई चंद्र कुंडली, सूर्य कुंडली और लगन कुंडली का इंपॉर्टेंस क्या है Astrology में, जिसको हम आ, एक कुंडली का नाम है उसका, कौन सी कुंडली बोलते हैं उसको? इन तीनों का जो एक मिक्सचर कुंडली आती है, सुदर्शन चक्र बोलते हैं उसको। कि भाई किसी का करियर तो हम लगन कुंडली से भी देख के बता सकते हैं ना, डेफिनेटली बता सकते हैं। सिक्सटी परसेंट पोटेंशियल लगन कुंडली के पास ही है, लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट पोटेंशियल चंद्र कुंडली और सूर्य कुंडली के पास। कारण क्या है कि लगन कुंडली फिजिकल स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंटेट करती है कि आपका जो फिजिकल स्ट्रेंथ है वो किस काम को करता हुआ दिखा रहा है। लेकिन किसी व्यक्ति का शरीर किसी काम के लिए प्रिपेयर हो, किसी व्यक्ति का शरीर किसी काम के लिए प्रिपेयर हो और उसका मन उस काम के लिए प्रिपेयर ना हो, तो क्या आप उस काम को कर पाओगे? कोई व्यक्ति गुड लुकिंग, कोई लड़की बहुत सुंदर हो, उसका मतलब क्या हो गया? आपका फिजिक जो है वो किसी मॉडल के लिए प्रिपेयर है।
और आप उसको बोलो भाई जिस, जिस हिसाब से तुम सुंदर हो, दस मोहल्ले के लौंडे तुम्हारे आगे पीछे घूम रहे हैं, उस हिसाब से तो तुम्हें इसी प्रोफेशन की पूरी दुनिया देख के तुम्हें पागल हो। भाई जो एक्टर हैं, एक्ट्रेसेस हैं, उनका काम ही क्या है? उनका काम तो यही है ना, तो आप यही काम क्यों नहीं कर लेते हो? लेकिन वो मेंटल प्रिपेयर नहीं है, फैक्ट्री में जॉब कर रही है लड़की या किसी कंपनी में जॉब कर रही है, मेंटल प्रिपेयर नहीं है ना। फिजिक तो उसका है एक्टर वाला, फिजिक तो है उसका मॉडल वाला, लेकिन मेंटल प्रिपेयर नहीं है, तो क्या वो जाएगी उस प्रोफेशन में? नहीं जाएगी। चलो फिजिक भी प्रिपेयर हो, मेंटल भी प्रिपेयर हो, लेकिन वो पैदा ही उस काम के लिए नहीं हुई है या नहीं हुआ है, उसको बोलते हैं सोल। आप उसी काम को ज्यादा समय तक और अपने पूरे पोटेंशियल के साथ और अपनी पूरी स्ट्रेंथ के साथ तब तक नहीं कर सकते जब तक वो काम आपके सोल से कनेक्टेड ना हो। आत्मा कहनी चाहिए कि भाई हम हमें यही काम करना है। नहीं तो होता क्या है, लोग फिजिकल को देख के गए कि भाई ये काम करते हैं, बहुत अच्छा दिखने में लग रहा है, वहां चले या छोड़ के कंपनी, मन हुआ किसी काम को करने का, वहां भी गए बट वहां भी नहीं टिक पाए। लोग क्या कहते हैं, भाई अब ये काम चेंज करने का मन कर रहा है, ये जो काम मैं कर रहा हूं उसमें इतनी मेहनत है सर, मेरे से हो ही नहीं पा रहा है। यही तो आते ना केसेस। लेकिन जिस काम को जब तक आपका सोल अलाउ नहीं करेगा तब तक वो काम ग्रोथ में ही नहीं जाएगा, तब तक वो काम आपका पोटेंशियल ही नहीं बनेगा, तब तक उस काम में पोटेंशियल आएगा ही नहीं जब तक कोई काम आपके सोल पर्पस जिस काम को इंडिकेशन नहीं करेगा। मतलब सोल का कौन सा, मन का कौन सा प्लेनेट है? चंद्रमा, इसलिए हम चंद्र कुंडली देखते हैं। और सोल का कौन सा प्लेनेट है? सूर्य, इसलिए हम सूर्य कुंडली देखते हैं। जब तक ये तीनों कुंडली एज पर पराशरी ज्योतिष और साइंसेस में इतना नहीं दौड़ाते हैं और उनके कंफर्म कंफर्मेशन करने के और टूल्स हैं और तरीके, लेकिन पराशरी कुंडली में अगर किसी का प्रोफेशन चेक करना है तो 90% जो रेशियो है, मतलब 50% लगन कुंडली के हाथ में है, 20-20% इनके हाथ में, और 10% जो पोटेंशियल है, और वो 10% बहुत बड़ा पोटेंशियल है, वो आपके डी टेन चार्ट में, वो पोटेंशियल आपके डी टेन चार्ट में, जिसको हम लोग दशमांशा कुंडली बोलते हैं, ठीक है। तो प्रोफेशन केवल और केवल लगन कुंडली को देख के नहीं बताया जा सकता एज पर पराशरी ज्योतिष। जो केवल लगन के विद रिस्पेक्ट टू किसी का प्रोफेशन जज कर देते हैं, वो प्रोफेशन के लायक वो बंदा कभी-कभी होता भी नहीं।
अब मैं महाभाग्यशाली व्यक्ति हूँ, मेरा टेंथ लॉर्ड जहां गया है वहीं पे सूर्य भी बैठा है, चंद्रमा भी बैठा है, ठीक है। तो मैं जो काम कर रहा हूँ उसमें मेरा मन भी लग रहा है, मेरी फिजिक भी अलाउ कर रही है, और मेरा फिजिक भी अलाउ कर रही है, मेरा सोल पर्पस भी अलाउ कर रहा है। बात समझ रहे हैं? क्योंकि चंद्र सूर्य तो एक साथ बैठ गए, कोई भी कुंडली बनेगी, कोई भी हाउसेस आएंगे तो सेम ही आएंगे। समझ पा रहे हो आप मेरी बात? तो जब तक आप देखो, सन का और भी एक काम है, सन का और भी एक काम है, जैसे चंद्रमा का भी एक काम और है। क्या काम है चंद्रमा का एक काम? चंद्रमा का एक काम और है कि आप आगे की अपॉर्चुनिटीज देख लेते हो। चंद्रमा को मैंने अभी प्रीवियस पर बीएनएन क्लास में इसको और बहुत बेहतरीन तरीके से बताया था, लेकिन मैं आपको भी एक बार बताता हूँ। चंद्रमा के पास जो एक मेन पोटेंशियल है वो जानते हो किस चीज का पोटेंशियल है? वो अपॉर्चुनिटीज को देख लेता है, आगे होने क्या वाला है। और सन के पास जो एक और अपॉर्चुनिटी है या एक और जो पावर है वो आपकी ग्रोथ और स्टेटस की पावर है। जब कोई आपका कर्म, जो भी आप कर्म करने वाले हो, जो भी आप प्रोफेशन में जाने वाले हो, अगर सन उसको अलाउ नहीं कर रहा, आपका, आप कितना उसके लिए कर दो, आपको ग्रोथ नहीं मिल सकती उस काम से, आपको स्टेटस नहीं मिल सकता उस काम से। अगर सन अलाउ नहीं कर रहा, नहीं मिलेगा, कभी पूरी जिंदगी नहीं मिलेगा। इसलिए एस्ट्रोलॉजर को क्या चाहिए होता है, jothishi को क्या पकड़ना है कि लगन कुंडली भी उस हाउस को दिखाए, सूर्य कुंडली भी उस हाउस को दिखाए और चंद्र कुंडली भी उस हाउस को दिखाए। जब तक तीनों तीनों अलाउ नहीं करेंगे तब तक वो उसका बेस्ट प्रोफेशन हो ही नहीं सकता। और अगर हो गया तो वो उतना ग्रोथ, अब आप कोई कहे कि आपने बोला था सर कि ये प्रोफेशन की तरफ मत जाओ, आज मेरा थर्टी सी आर का पैकेज है, या मैं तीस लाख रुपए महीने का कमा रहा हूं, या मैंने इतना बड़ा इसको कर लिया, भाई तू कर दिया, तेरी आत्मा जानती है, तुझे सेटिस्फेक्शन नहीं होगा, और वो कोई बताने थोड़ी आएगा। मतलब अगर किसी काम को आपने सपोज किसी कंपनी को आपने तीन सौ करोड़ की बना दिया, लेकिन तीन सौ करोड़ ही उपलब्धि थोड़ी है, यहाँ तो लोगों ने तीन तीन मतलब बिलियंस डॉलर्स की कंपनियां बना दी, बिलियन डॉलर्स की कंपनी और भी तो बना सकते थे ना, लेकिन और वो तब तक नहीं आएगा जब तक वो आपका सोल। और फिर कर्म का पर्पज ये केवल थोड़ी है कि आप आए हो बस सुअर कुत्ते भेड़ बकरी की तरह काम करो और चले जाओ, उससे कुछ सोल पर्पज भी तो, आपका पर्पज भी तो क्लियर होना चाहिए ना। लाइफ आपने जन्म लिया है तो उसके पीछे तो कुछ और भी कारण है ना। और जब तक किसी का सन अलाउ नहीं करता तब तक व्यक्ति दूसरों का भला अपने काम से नहीं कर सकता।
जब तक आपका सोल अलाउ नहीं करेगा, सूर्य अलाउ नहीं करेगा, तब तक आप किसी का अपने काम को करते करते आप किसी का आपको भला करने का मन नहीं करेगा। मान लो आप बहुत बड़ी जगह पहुंच गए और आपके आप मन में आ रहा है यार इतने लोग इतने रास्तों से अब हम होके गुजर के आए हैं, चलो अपना एक्सपीरियंस ही शेयर कर देते, चलो मेरी फील्ड से रिलेटेड जो लोग हैं उनको फ्री में कुछ गाइडेंस करते हैं, फ्री में कुछ बना देते हैं, फ्री में कोई चैनल बना देते हैं, फ्री में कोई वेबसाइट बना देते हैं, फ्री में कुछ लोग रख लेते हैं, पैसा तो मेरे पास आ ही रहा है ना, धन तो मेरे पास आ ही रहा है, विद्या भी मेरे पास है, निपुणता भी मेरे पास है, एक ब्रांड नेम भी मेरे पास है, चलो हम कुछ लोगों का भला कर देते हैं। और वो बहुत बड़ा भला होता है किसी व्यक्ति का। तो तब अगर सन आपका सपोर्ट नहीं कर रहा, सन के अकॉर्डिंग आपका प्रोफेशन नहीं है, तो फिर आप उससे अपना सोल पर्पस पूरा नहीं कर पाओगे। जिस जी, जिस उद्देश्य के लिए आपने जीवन लिया है वो आपका उद्देश्य पूर्ण नहीं होगा, फिर आपको जन्म लेना पड़ेगा। बात समझ पा रहे हैं आप? इसलिए एज पर पराशरी ज्योतिष कभी भी केवल लगन कुंडली को देख करके कुछ नहीं करना। अब अगर वेल्थ की भी बात हो रही है तो भी तीनों चार्ट का चाहिए। पैसा कमा रहे हो फिजिक्स से, तो फिजिक्स से तो लेबर भी पैसा कमाता है, मन से पैसा कराने से कमा, देखो फिजिक्स से कमाओगे तो भी पैसे की बरकत नहीं होनी है, मन से कमाओगे तो कुछ नहीं आएगा। <laughs> कुछ लोग मन से ही करोड़पति है कि ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, ये करेंगे। प्लानिंग तो रोज चल रही है, सपने तो बड़े बड़े देखे जा रहे हैं, बट वो सपने एग्जीक्यूट नहीं हो रहे हैं। सपने तो रोज देखे जा रहे हैं, बट वो सपने एग्जीक्यूट नहीं हो रहे हैं। क्यों एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है? कहीं ना कहीं फिजिक के हिसाब से काम नहीं होगा। चलो फिजिक के हिसाब से भी हो रहा है, जो चाह रहे हैं वो एग्जीक्यूट भी हो रहा है, लेकिन सोल पर्पस गवाही नहीं दे रहा है, करने का मन नहीं कर रहा है। एक व्यक्ति को ट्रक की बहुत नॉलेज, मतलब पूरी ड्राइवरिंग कर लेता है, पूरा जो है पूरी अच्छी, बहुत अच्छी बेहतरीन ड्राइविंग, मतलब बहुत तगड़ी ड्राइविंग, और उसका मन भी करता है चलाने का, मतलब ऐसा नहीं है कि वो चलाता नहीं, जब वो हैंडल पकड़ता है तब वो चार चार छह छह दस दस दिन हो जाए, और उसने बाकायदे किया भी है, क्योंकि ऐसे ट्रक आप सीख भी नहीं सकते, आपको चलाना तो पड़ेगा ही, घर बैठे तो ऑनलाइन तो हो नहीं सकता आपको, उसके लिए तो आपको चलाना पड़ेगा ना भाई। ऑनलाइन एस्ट्रोलॉजर बन सकते हो, ड्राइवर नहीं बन सकते हो, ठीक है। अब उसने चलाया भी है, उसका बॉडी भी अलाउ करती है, ठीक है, सब कुछ है, सर्दी गर्मी भूख सब बर्दाश्त है उसको, ट्रक वालों का यही हिसाब किताब है। लेकिन वो मेरे पास आके बैठा, मेरे से कह रहा है सर पैसा भी अच्छा कमा रहा है, मेरे से आके कहता है सर, हमने कहा हाँ, कह रहा कर तो रहे हैं बट इज्जत नहीं मिल रही। ड्राइवर की क्या ही इज्जत है। अच्छा कुछ ड्राइवरों को इज्जत मिलती भी है, सर इज्जत नहीं मिल रही। वो इज्जत नहीं मिल रही मतलब क्या है? उसका प्रोफेशन फिजिक अलाउ कर रहा, मन अलाउ कर रहा है, क्योंकि मन अलाउ ना कर रहा हो तो मूवमेंट वाला काम भी ना कर पाता। चंद्रमा का तो कंफर्मेशन जा रहा है ना वहां पे।
सर मतलब इज्जत नहीं मिल रही इस प्रोफेशन से, कोई कुछ भी बोल के चला जाता है। एक पुलिस वाला भी कॉलर पकड़ लेता है, हम अपनी ट्रक चला रहे हैं और एक बाइक वाला गाली दे के चला जाता है। अपनी ट्रक हम चला रहे हैं, हमारी ट्रक है ये, मतलब पैंसठ लाख का मैंने प्रोडक्ट लिया है ये, हमने खुद अपने पैसे से खेत बेच के बनाया है इसको, लेकिन एक ऑटो रिक्शे वाला, <laughs> एक दो कौड़ी का पुलिस वाला, एक दो कौड़ी का रिक्शे वाला, एक दो कौड़ी का बाइक वाला कि जिसकी पुरानी बाइक जिसने बीस बीस हजार की खरीदी है, वो गाली दे के चला जाता है, अबे सही से चला, इज्जत नहीं मिल रही। वो भाव ही क्यों आ रहे भाई? आप कोई काम करो, इज्जत मिले ना मिले, आपको तो उससे मोहब्बत होनी चाहिए ना काम से। हमारे यहाँ क्या कहावत है भाई, कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। वो ये बात क्यों, ग्रोथ भी आ रही है, पैसा भी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, और गाड़ी चला चला के ट्रक बना लिया। अब उसका जब पैंतालीस पचास साल उम्र हो रही है उसकी, तब वो कह रहा है इज्जत नहीं मिल रही है। अब इज्जत का भी याद आ रहा है, हमने कहा अब याद आया, कह रहा शुरू से यही एक मतलब एक समस्या चल रही, इज्जत नहीं मिल रही, सम्मान नहीं मिल रहा, मन नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि सन अलाउ नहीं कर रहा है। जब तक सन अलाउ नहीं करेगा ना, तब तक वो काम करने का जो है ना, उससे आपको इज्जत नहीं मिल सकती, मान सम्मान नहीं मिल सकता, आपकी छवि अच्छी नहीं हो सकती। और अगर सन अलाउ कर दिया, आज भले इज्जत नहीं है, आज लोग आपको भले गालियां दे रहे हैं, आज भले मान सम्मान दे रहे हैं, कल वही व्यक्ति आपके कदम भी चूमेंगे, लेट के साष्टांग प्रणाम करेंगे आपको। बात समझ रहे हैं आप? इसलिए तीनों प्लेनेट का कंफर्मेशन होना जरूरी है। लगन कुंडली भी आपको सपोर्ट करे, चंद्र कुंडली भी सपोर्ट करे और सूर्य कुंडली भी सपोर्ट करे। उसका सिंपल सा तरीका क्या है, मैं एक डेमो से बता दे रहा हूं, ठीक है। ये मैंने एक चार्ट निकाला है, आप सबको दिख रहा है, कुंडली है ये, क्लियर? अब मैं केवल बता रहा हूं ये क्या करती हैं, उसके बारे में हम नहीं जाएंगे, मैं केवल बता रहा हूं, ठीक है, और उसको समझना। एज पर लगन कुंडली टेंथ लॉर्ड कौन बना है? बुध बना है। बुध कहाँ चला गया? इलेवेंथ हाउस चला गया। तो करियर अगर चूज करना है तो इलेवेंथ हाउस से रिलेटेड हो सकता है, क्योंकि टेंथ लॉर्ड स्वयं इलेवेंथ हाउस में चला गया। Number one. Number two, Mercury किसके साथ बैठा है? सैटर्न के साथ बैठा है। सैटर्न किन किन हाउसेस को देख रहा है? सैटर्न का संबंध किन किन हाउसेस से है? सैटर्न का संबंध फिफ्थ हाउस से है, सिक्स हाउस से। तो यहाँ पे हमने लिख दिया fifth house and six house, ठीक है। उसके बाद सन भी साथ में बैठा है। सन किस हाउस को लेके चल रहा है? ट्वेल्थ हाउस। यहाँ पे हमने लिख दिया ट्वेल्थ हाउस। क्लियर है यहाँ तक?
यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं। ये जो चार्ट है वो है एज पर असेंडेंट, ठीक है, क्लियर। अब हमने क्या किया, सन के हिसाब से इसमें सुदर्शन चक्र होगा, एक मिनट में चेक कर, ये देखो सुदर्शन चक्र आ गया, सुदर्शन चक्र लिखा है, ऐसे ही बनता है सुदर्शन चक्र। तो ये असेंडेंट के विद रिस्पेक्ट टू, और इतना ही नहीं, अब ये देख लो शनि को कोई ग्रह देख रहे हैं क्या, शनि को कोई ग्रह देख रहे हैं क्या? ये ना आपकी बर्थ चार्ट, सॉरी ये ना बर्थ चार्ट, क्या हो गया लगन कुंडली, एक मिनट, ये एज पर जुपिटर लिख दिया गया, जुपिटर के हिसाब से हो गया, इसको करेक्ट करते हैं अभी, ठीक है, गलत हो गया, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, फिर से करते हैं। टेंथ लॉर्ड कौन है? चंद्रमा, ठीक है, चंद्रमा tenth lord. Tenth lord place कहाँ हो गया जाके? फोर्थ हाउस में। तो प्रोफेशन किस हाउस से रिलेटेड हो सकता है? फोर्थ से। अभी कंफर्मेशन नहीं है, अभी ऑब्जर्वेशन है, ठीक है, फोर्थ से हो गया। अब क्या कोई प्लेनेट बैठा है? नहीं बैठा है। एक्सचेंज है क्या? एक्सचेंज है। किसका? शनि के घर में चंद्रमा बैठा है और चंद्रमा के घर में शनि बैठा है, तो यहाँ पे टेंथ हाउस भी आ गया, आ गया। उसके बाद कोई ग्रह क्या चंद्रमा को देख रहे हैं? हाँ देख रहे हैं। कौन कौन देख रहा है? बुध देख रहा है, शनि देख रहा है और सूर्य देख रहा है। तो बुध देख रहा है तो बुध किन किन हाउसेस को अलाउ कर रहा है? नौ को और बारह को। तो यहाँ पे आपने लिख दिया नौ और यहाँ पे लिख दिया आपने बारह, ठीक है, बुध के हिसाब से। शनि भी देख रहा है, शनि किन किन हाउसेस को रिप्रेजेंटेट कर रहा है? फोर्थ को और फिफ्थ को। तो फोर्थ तो आपने लिख दिया है, यहाँ पे हम फिफ्थ और लिख दे रहे हैं, क्लियर। उसके बाद सन भी देख रहा है तो इलेवेंथ हाउस आ गया। यहां तक क्लियर हुआ। और ये जो चीजें आपने लिखी हैं वो है एज पर असेंडेंट, ठीक है। तो as per ascendant four, ten, nine, twelve और एज पर असेंडेंट है तो इसको ए करके लिख देते हैं, ठीक है, या एल लिख देते हैं, लगन, लगन के हिसाब से, ठीक है। अब इसको सन के विद रिस्पेक्ट टू हम रोटेट करते हैं।
इस चार्ट को सन के विद रिस्पेक्ट टू रोटेट कर दे, कर दिया। अब as per sun tenth lord कौन बना है? मंगल। मंगल किन किन हाउसेस से संबंध बना रहा है? तो मंगल टेंथ लॉर्ड होके टेंथ में ही बैठा है, तो टेंथ हाउस आ गया। तो ये हम लिख दे रहे हैं एज पर सन, कलर कर दे रहे हैं थोड़ा चेंज, और यहाँ पे लिख दे रहे हैं सन के अकॉर्डिंग, ठीक है। सन के अकॉर्डिंग क्या क्या हाउस आ रहे हैं? टेंथ हाउस आ रहा है, ठीक है। अब इस मार्स को क्या कोई प्लेनेट देख रहा है? हाँ देख रहा है। कौन देख रहा है? शनि देख रहा है। शनि टेंथ एस्पेक्ट से देखेगा मंगल को। शनि कौन कौन से घर को लेके चल रहा है? सेवन और एट। सेवन भी आ गया, एट भी आ गया। क्लियर हो गया यहाँ तक? क्लियर हो गया? ठीक है भाई। और अगर जो भी प्लेनेट अपने ही घर का स्वामी बनता है और अपने ही घर में बैठा होता है तो उसके दूसरे घर को भी लिया जा सकता है, तो यहाँ पे फिफ्थ हाउस भी आ जाएगा। इसके बाद आप मून को ले लो। मून को अगर हम असेंडेंट बना देंगे, मून यहाँ पे है ना, मून को अगर हम असेंडेंट बना देंगे तो टेंथ लॉर्ड कौन बनाया? वीनस। वीनस कहाँ बैठा? एट्थ हाउस में जाके, तो है ना, किस हाउस में बैठा है? एट्थ हाउस, तो एट्थ हाउस भी आ गया। वीनस को कोई प्लेनेट देख रहा है? कोई प्लेनेट नहीं देख रहा है। कोई ग्रह देख रहा है? कोई ग्रह देख रहा है वीनस को? नहीं देख रहा। देख रहा है कोई घर? नहीं देख रहा, ठीक है। और कोई प्लेनेट का कोई रिलेशन बन रहा है? वीनस पांच नंबर राशि में और सन कहाँ बैठा है? सन चार नंबर राशि में बैठा है। एक्सचेंज नहीं है, युति नहीं है और किसी प्लेनेट की दृष्टि नहीं है। किसी प्लेनेट की दृष्टि नहीं है। जब भी ऐसे सिचुएशन बनती है तो उसके अपने घर को भी उठा लेते हैं। जैसे यहाँ पे हमने मंगल का घर उठा लिया था क्योंकि सिंगल अलोन प्लेनेट था, वो अपने ही घर में बैठा था। और जब भी कोई ग्रह आप जिसको भी ले रहे हो उसको उसके आप दूसरे घर को भी ले सकते हो उस केस में, क्योंकि अगर वो टेंथ का लॉर्ड बना है तो वो कहीं ना कहीं फिफ्थ का भी लॉर्ड बना है, तो फिफ्थ हाउस भी इसके अंदर इनबिल्ट है, तो पंचम भाव फिर आ गया।
आ गया पंचम भाव। अब इनको समराइज करो, कौन सा कॉमन हाउस आया इसमें? कॉमन एक ही हाउस आया है, फिफ्थ आया, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है। समराइज कर दिया आपने, पंचम भाव आ गया। मतलब इस व्यक्ति को जो प्रोफेशन चूज करना है वो पंचम भाव से संबंधित ही करना। और पंचम भाव में मैंने बताया क्या क्या, क्लियर हो गई। ये 80% करेक्ट प्रेडिक्शन हो जाएगी। अब इसमें डी टेन चार्ट भी देखा जाता है, ठीक है। उसके बाद अष्टक वर्ग भी देखा जाता है, फिर वो क्लैरिफिकेशन और अच्छा करता है। अभी के लिए आपका बेसिक लेवल पर इतना ही पढ़ने की जरूरत है। कॉमन हाउसेस आपको निकाल लेने ऐसे। अब इसमें किसी को अगर डाउट है तो वीडियो देख के ही डाउट क्लियर करना, मेरे से मत पूछना। ये आपके कोर्स का पार्ट भी नहीं था और मैंने आपको बता दिया, आपके कोर्स का पार्ट नहीं था, आपको मैंने बता दिया। अब इससे ज्यादा हम आपकी हेल्प नहीं कर सकते, थोड़ा और बता दे रहे हैं। अभी हमने करियर के विद रिस्पेक्ट टू ही देख लिया। अब आप कहोगे मेरा पैसा कौन फंसाएगा, उस केस में भी देख लो, सिक्स लॉर्ड कौन से हाउसेस को लेके चल रहा है, सूर्य के साथ, चंद्रमा के साथ। भाई कोई आपसे पैसा मांग रहा है तो आपका मन भी तो करेगा ना देने का। <laughs> हर आदमी को तो पैसा नहीं दे सकते आप, कोई भी मांग ले थोड़ी दे दोगे, आपका मन करेगा ना देने का तभी तो दोगे। अब नहीं तो आपके अकाउंट से कोई कैसे पैसा निकाल लेगा। अब ये बात दूसरी है कि आपके साथ कोई स्कैम हो जाए, कोई आपसे आपका एटीएम का पिन मांग ले, आप उसको दे दो तो आपके अकाउंट से पैसे निकल जाए, वो दूसरी बात हो गई, वो तो चोरी हो गई फिर, वो भी सिक्स हाउस है, ठीक है। तो आप जिसको पैसा दोगे आपका मन भी करेगा और आप उसको कुछ समाधान भी देना। कोई आपसे पैसा मांगेगा तो क्या बताएगा, भैया पांच दिन का काम है, बच्चे की फीस जमा कर रहे हैं, और ये वो दुनियादारी, कुछ ना कुछ समस्या बताई, तभी तो आप पैसा दोगे, तभी उधार तभी मांगा भी जाता है। या पिता से भी लड़का पैसा ले लेता है ना, बोलता पिताजी घर खरीदना है, और नहीं तो पिताजी से कहे पॉकेट मनी के लिए, तो, तो पिताजी कहे पाल पोस के बड़ा किया, अब बुढ़ापे में मेरे से पैसा लेने आया है। तो वो भी जब कुछ समस्या बताता तभी आप उसको पैसा देते हो ना। उसमें भी चेक करिए कि लगन कुंडली के हिसाब से कौन से हाउसेस आ रहे हैं, सूर्य कुंडली के हिसाब से कौन से हाउसेस आ रहे हैं, चंद्र कुंडली के हिसाब से कौन से हाउसेस आ रहे हैं, उनमें कॉमन हाउस क्या आ रहा है, वही लोग आपसे लेन देन बड़ा करेंगे, वही लोग आपसे बड़ा पैसा लेंगे। और इतना ही नहीं, उस केस में भी अष्टक वर्ग देखा जाता है, उस केस में भी डी टू चार्ट देखा जाता है, वो और कंफर्म करता है। मतलब मैं एक चीज आपको बोल रहा हूं, किसी एक चार्ट की वैल्यू है ही नहीं पराशरी ज्योतिष, और हम पूरी जिंदगी किसी एक चार्ट को वैल्यू देके पूरे ज्योतिष की वैल्यू गिरा देते।
ये जो पराशरी ज्योतिष है ना, इसको बड़ा मतलब वो करना पड़ता है, बड़ा क्या बोलते हैं उसको, सिंक्लाइज करना पड़ता है, तब आप एक्यूरेसी की तरफ बढ़ते हो। और उसके कुछ मेथड्स हैं, वो ऐसे इन जनरल किताबें पढ़ने से, किसी आठ दस के वीडियो देख लेने से, किसी का बेसिक लेवल का कोर्स कर लेने से पराशरी ज्योतिष में महारत हासिल नहीं होगी। जिसको पराशरी में महारत हासिल हो जाएगा उसके लिए दुनिया की कोई भी साइंस ट्रिपिकल नहीं है, आसान ही है उसके। तो अगर आप थोड़े से हिम्मती हो, आपका मन आगे बढ़े तो एडवांस की तरफ मूव जरूर करना। और अगर हिम्मत यहीं से छूट जाए तो बढ़ने की जरूरत नहीं है, और भी सब्स्टिट्यूशनरी कोर्सेज हैं, समझ रहे हैं आप। ये मतलब क्या वीरों का काम है पराशरी ज्योतिष पढ़ना, छोटे मोटे मेढकों का काम नहीं है, मगरमच्छों का काम है ये। कितनी मछलियों को खाना पड़ेगा पता है? <laughs> तो कितने चैलेंजेस है, कितने फॉर्मुलेस हैं, आपको पता है कितने फॉर्मुलेस हैं? अनंत फॉर्मुले। चैलेंज कितना, बहुत चैलेंज है, मतलब अनलिमिटेड चैलेंज है। कहीं कोई स्क्रिप्ट, कहीं कुछ, कभी कुछ, कभी कुछ, कभी कुछ। तो मगरमच्छ का खेल है ये, छोटा मछलियों का गेम नहीं है, मेढकों का गेम नहीं है ये पराशरी ज्योतिष। तो अगर आपका <laughs> मन, सोल और शरीर अलाउ करे <laughs> तो ही आना, तो भाग के ही सही हो आप, सुकून जगह पे हो। इसमें आने के बाद फिर छलांग लगाने के बाद फिर सीधे मौत दिखती है। मतलब मजाक कर रहा हूँ, लेकिन हम तो बहुत आसानी से पढ़ा देते हैं, लेकिन आप भी तो पचा पाओ ना, ये आपके ऊपर भी निर्भर करेगा। ऐसे ही सिंक्राइज करते हैं। मतलब अब मैं आपको एक मोटी जो बात बता रहा हूँ वो ये है, किसी का वेल्थ, पैसे का मेन रिसोर्स क्या होगा, ऐसे ही चेक करिए। जॉब चेक कर रहे हो तो चेक कर लो, ठीक है। कौन सी पूरी लाइफ प्रॉब्लम रहनी है, प्रॉब्लम कौन सी पूरी लाइफ रहनी जिसमें मन भी आहत हो। सूर्य आपका प्रारब्ध कर्म को भी रिप्रेजेंटेट करता है। आपको जो आज शरीर मिला है, आपको जो आज वैल्यू मिली है, जो आपको कुल खानदान मिला है, ये आपके पूर्व जन्म का संचित है, उसी हिसाब से आपकी डेस्टिनी क्रिएट क्रिएट हुई है। तो अगर आपको कोई पीड़ा आज मिल रही है तो वो कहीं ना कहीं आपके सोल में है, पूर्व जन्म से है, तो उसमें भी सन चेक करना है, उसमें भी मून चेक करना है, उसमें भी लगन कुंडली चेक करनी है आप, और एट लॉर्ड चेक करना है। कंफर्मेशन हो जाएगा आपके लिए कि भाई ये प्रॉब्लम मेरे को लाइफ लॉन्ग रहनी है, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, उसका सोल्यूशन केवल परमात्मा ही है और कोई सोल्यूशन नहीं। बात समझ रहे हैं? आपका कोई कर्जा लेके भागेगा, आपके ऊपर कोई मुकदमा करेगा, अगर सिक्स हाउस देख करके और सारी चीजों को देख करके आप उसको कर ले रहे हो, ऐसे लोगों से अलर्ट रहो।
अब फिफ्थ हाउस आ गया तो फिफ्थ हाउस आपका दूसरा भाई भी होता है, पहले नंबर का भाई तो तीसरा हाउस, दूसरे नंबर का भाव भाई जो होगा उससे तीसरा हाउस, फिफ्थ हाउस, उससे भी अलर्ट। बेटा होता है, बेटा पहला चाइल्ड फिफ्थ हाउस, उससे अलर्ट। एज कम है, अठारह उन्नीस साल की है, प्रेमिका या प्रेमी से अलर्ट। तो अलर्टेशन में चले जाओगे। एजुकेशन में अलर्ट, भाई सही स्ट्रीम लेना है, समझ पा रहे हैं मेरी बात को? उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो अलर्ट पे चले जाओगे उसको अगर चेक कर लोगे तो। क्लियर हो रही है बात? तो ट्वेल्थ हाउस लॉसेस कहाँ हो सकते हैं, इन्वेस्टमेंट किस जगह पे करना है, अगर सोशल एनजीओ है तो उसमें भी क्या काम आपको करना है, अगर कुछ कहीं जुड़ना चाहते हो तो आजकल बड़े एनजीओ है, बच्चों की ग्रोथ के लिए अलग एनजीओ है, महिला के डेवलपमेंट के लिए अलग एनजीओ है कि नहीं है, फीमेल्स के लिए अलग है, जॉब के लिए अलग एनजीओ है, मजदूरों का अलग एक संगठन है, ग्रुप है, है कि नहीं है, कॉर्पोरेट्स का एक अलग एनजीओ ग्रुप है, है। अब उसमें जो एक कॉमन हाउस आएगा वैसे एनजीओ में जुड़ जाओ अगर जुड़ने का मन है तो। ऐसे एकदम कंफर्मेशन के साथ आप पिन पॉइंट कर दो क्लाइंट को, और फिर आपसे बोल रहा हूँ आपकी जो एक्यूरेसी है वो सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ही रहेगी इतना करने के बाद। बीस परसेंट जब तक नहीं पढ़ रहा हो भगवान पे छोड़ दो, एट्टी परसेंट तो बात सही निकल रही है, सौ लोग आएंगे तो अस्सी का तो भला कर ही दोगे, <laughs> बीस लोग दे के गाली जाएंगे आपको। <laughs> बहुत नाम सुना था, बात समझ पा रहे हैं आप? तो इतने का भला तो हो जाएगा। और भी एक बात बता रहा हूं, इनमें भी जो बीस परसेंट बचेंगे उनका भी कुछ तो भला हो ही जाएगा, नहीं होगा भला? मतलब अगर मैंने फाइव सिनेरियो आपको बताए हैं, अगर पांच प्रकार का कोई टास्क है और कोई व्यक्ति तीन टास्क को पूरा कर ले रहा है, दो टास्क बचे, पास तो वो हो ही गया ना। अब ये बात दूसरी है कि भाई वो टॉप करे ना करे, फेलियर तो नहीं है ना उसके हाथ में। और ये फाइव टास्क ही होते हैं पराशरी Astrology में, इन्हीं ब्रेकडाउन्स को पार करना होता है। तो तीन तो पेपर मैं आपको पास करा ही दे रहा हूँ, पांच एग्जाम्स हैं, पांच में से दो एग्जाम्स और बचेंगे। तो अब जो तीन में भी पास हो गया तो पास तो हो गया ना वो। और कहीं लक ने अलाउ कर दिया, आपके मुंह में लक्ष्मी जी बैठ गई, सरस्वती बैठ गई, आपने कोई चीज बोल दिया और वो हो सकता है अष्टक वर्ग और आपका वो सेम जो भी कंसर्न से रिलेटेड चार्ट है वो भी अलाउ कर रहा हो, आपको नहीं पता है आज की डेट में, तो भी तो बात हो गई ना पूरी तरह से। तो चिंता नहीं करना, यहीं से Astrology की प्रेडिक्शंस कर दोगे। क्लियर हो गई बात? ऐसे ही करो, समराइज करके पूरी।
तो मुझे लगता है आप किसी भी व्यक्ति के लाइफ में किसी भी तरह की प्रॉब्लम, चुनौती के बारे में बता सकते हो। ये तो हो गया एक चीज। दूसरी चीज ये है कि जब भी किसी भी प्लेनेट का संबंध, किसी भी हाउस का संबंध छह आठ बारह से बनेगा एज पर लगन कुंडली, तो उस हाउस से रिलेटेड उस व्यक्ति को पीड़ा मिलेगी। और जितने हाउसेस मल्टीपल होते चले जाएंगे उतनी ही प्रॉब्लम उसकी लाइफ में रहेगी। मतलब केवल छह है तो प्रॉब्लम माइनर है, एट्थ है तो स्लाइटली सीवियर है, और अगर ट्वेल्थ भी अटैच हो गया, ट्वेल्थ हाउस भी अटैच हो गया, तो फिर वो सीवियर सिचुएशन है उसके लिए। तो जिस भी हाउस का लॉर्ड एट सिक्स एट ट्वेल्व में बैठे या सिक्स एट ट्वेल्व का लॉर्ड जिस भी हाउस में बैठेगा, वो चीजें प्रॉब्लमेटिक हो जाएंगी। मतलब एक बात मैं आपको बोल रहा हूं, चाहे चाकू कद्दू पे गिरे और चाहे कद्दू चाकू पे गिर जाए, कटना किसने है? चाकू को, कद्दू को कटना है। वो जो कंसर्न हाउस है वो कद्दू ही है, और ये जो छह आठ बारह है ये चाकू ही है। अब ये चाकू कद्दू पे आके गिर जाए, किसी कंसर्न हाउस पे जाके six lord eight lord twelfth lord बैठ जाए, तो कौन कटेगा? कद्दू कटेगा। वो कंसर्न हाउस की धज्जियां उड़ाएगा। अगर आपने उसको यूटिलाइज नहीं किया है तब, अगर यूटिलाइज कर लिया तो प्रॉब्लम नहीं है। अब सपोज आपके चार्ट में एट्थ लॉर्ड आपके सेकंड हाउस में बैठ जाए, eighth lord industry, second house आपकी फैमिली, कोई फैमिली में कोई इंडस्ट्री हो उससे रिलेटेड आप अपना जीवन यापन कर रहे हो तो आपके लिए बहुत प्रॉब्लम वाली सिचुएशन नहीं है। समझ गए? अगर नहीं कर रहे होंगे तो आपका परिवार ही आपको पीड़ा देगा, आपका धन ही आपको पीड़ा देगा, आपका धन ही आपको पीड़ा देगा, आपका परिवार ही आपको पीड़ा देगा। या वो जो भी पैसा कमाओगे, अष्टम भाव क्या गड्ढा, एट्थ हाउस क्या गड्ढा है, जो किया आपने वो गड्ढा में चला गया। नेकी कर दरिया में डाल। एट्थ हाउस जहां जाता है उसके आपको रिजल्ट नहीं लेने देता, वो रिजल्ट कोई और सोख लेता है, वो रिजल्ट आपको नहीं मिलते। एट्थ लॉर्ड आपकी कुंडली में जहां बैठेगा वो रिजल्ट आपको नहीं देगा, वो खुद निकल जाएगा उस रिजल्ट को, मेहनत आपसे करवाएगा। क्लियर हो रही है बात? तो अब समझो, थर्ड लॉर्ड में जो प्लेनेट आएगा, जिस हाउस का लॉर्ड आएगा, और थर्ड लॉर्ड जिस हाउस में जाएगा, कोई प्लेनेट थर्ड हाउस में आ सकता है और थर्ड लॉर्ड भी किसी हाउस में जा सकता है। उस अब मान लो इलेवेंथ लॉर्ड थर्ड में आ गया, तो प्रॉफिटेबिलिटी के लिए बड़े भाई से विश फुलफिलमेंट के लिए हमेशा प्रॉब्लम रहेगी, संघर्ष रहेंगे, रगड़ घिस लगेगी, तब वो पूरी होगी, तब वो सही होगी, तब वो सार्थक होगी। अगर आप इलेवेंथ हाउस को बड़ा भाई मानते हो और थर्ड हाउस को संघर्ष मानते हो तो उसकी हेल्थ इलेवेंथ हाउस है, बड़े भाई की हेल्थ में कुछ ना कुछ ऊपर नीचे लगा रहेगा, संघर्ष रहेगा या मेंटल में संघर्ष रहेगा। बात क्लियर हो रही है? और अगर आप उसको प्रॉफिटेबिलिटी समझते हो, फुलफिलमेंट समझते हो, तो थर्ड हाउस क्या है? रुकावटें हैं। थर्ड हाउस क्या है? बाधाएं हैं। थर्ड हाउस क्या है? चुनौतियां हैं। थर्ड हाउस क्या है? संघर्ष है। थर्ड हाउस ब्रेकेज की तरह, ब्रेक जो ब्रे, ब्रेकर्स होते हैं ना, ब्रेकर्स की तरह काम करता है। आपने यहाँ पे सोचा कि आप अभी दिल्ली में हो और आपने प्लान किया कि भाई न्यू दिल्ली से नोएडा अप्रॉक्स थर्टी टू फोर्टी किलोमीटर है। आपने प्लान किया कि भाई हम सौ की स्पीड में चलेंगे, फोर्टी किलोमीटर हम पच्चीस से तीस मिनट में हार्डली पहुंच जाएंगे। आपका तो ये हो गया प्लान, आपकी विश हो गई और आप उसी हिसाब से ऑफिस के लिए निकले घर से। अब रास्ते में आपको ट्रैफिक मिल गया, और ट्रैफिक कैसा ट्रैफिक मिला कि भाई किसी दो बड़े व्हीकल आपस में लड़ गए, एक्सीडेंट हो गया। अब एक घंटे आप खड़े हो और आप बार बार अपनी घड़ी देख रहे हो, बार बार अपना वॉच देख रहे हो, बार बार बॉस का फोन आ रहा है आपके पास, बार बार कलीग्स का फोन आ रहा है, यार बॉस तुम्हें याद कर रहे हैं। अब आपके साथ सिचुएशन क्या बन गई? आपके साथ सिचुएशन ये बन गई, आप आना भी चाहते थे, आप जाना भी चाहते थे, कुछ ऐसा हुआ कि आपको बीच में ही रुकना पड़ गया। बात समझ पा रहे हो आप? तो ये क्या हो गया, ये थर्ड हाउस हो गया आपके साथ। जिस भी भाव का इंटरलिंक थर्ड हाउस से बनेगा, एक जो बेसिक सिनेरियो है Astrology का, उसका मतलब उस भाव से रिलेटेड आपको चुनौतियां, संघर्ष, रुकावटें, बाधाएं मिलेंगी। क्लियर हो गई बात? और इतना ही नहीं, थर्ड हाउस से कुछ प्लेनेट संबंध भी बनाएंगे, दृष्टि का, युति का, राशि परिवर्तन का, उन सबके साथ भी सेम सिचुएशन होगी। उनको और फ्रैक्टिफाइन कर लोगे तो एग्जैक्ट सिचुएशन पता चल जाएगी क्या। फ्रैक्टिफाइन कैसे करते, चलनी लगानी है तीन, अभी बताया था आपको।
कि एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या आएगी मेरी लाइफ। और एक बार चेक करना अपने अपने चार्ट को देख के, अपनी ही कुंडली देखना, किसी और की मत देखना, आपको पता चल जाएगा आपको दुख किस कारण है सबसे ज्यादा। और पूरे हाउसेस का मंथन कर लेना कि भाई ये हाउस क्या क्या आपका, और दो चार चार चीजें दिमाग में, भाई बच्चे का होता है तो बच्चे के साथ तो मेरा बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, तो लव अफेयर्स भी देख लेना पुराने कोई हो। दूसरा भाई भी चेक कर लेना उनके साथ क्या कोई लफड़ा रहा था, अगर कंफर्मेशन हो रहा है मतलब ये रूल अप्लीकेबल है, नहीं हो रहा है तो तीसरी क्लास में आप उसका पूछ भी सकते हो उसके बारे में। क्लियर हो रही है बात कुछ, है ना? अब थर्ड हाउस तो हो गया भाई कि हर्डल्स है, प्रॉब्लम है, ब्रेकेजेस हैं, संघर्ष है, चुनौतियां हैं, मुसीबतें हैं। तो सिक्स हाउस क्या है? सिक्स हाउस कॉन्स्पिरेसीज है। एक तो ये हो गया कि जहां आपको जाना है वहां आप पहुंच नहीं पा रहे हो, या पहुंच भी जाओगे थोड़ा सा रफ टफ हो गया, मतलब किसी को ऑफिस निकलना है, रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, अगर उसका बारह बजे पहुंचने का टाइम था तो अभी सब समेटते समेटते दो बजे तक तो हार्डली पहुंच ही जाएगा ना, तीन बजे पहुंच जाएगा। लेकिन सिक्स हाउस क्या है? आपके पास जो चीज चल के आनी है, कोई पैसा, कोई जॉब लेटर, कोई पावर, कोई एम्पावर, कोई पद, कोई प्रॉपर्टी, कोई पैसा, जो चीज आपके पास चल के आनी है उसमें लॉस हो जाए, लॉस भी नहीं कह सकते, कॉन्स्पिरेसी हो जाए, उस पर कोई और दावा ठोक दे कि ये चीज मेरी है, आपने कब दी, आपने क्यों दी। अब किसी को उधार पैसा दे दो और आप उससे कहो भाई मेरा पैसा दो, और वो कई बार बोलो ना दे, तो उसके जवाब क्या होते हैं? आपने क्यों दिया ही था जब इतनी आपको थोड़ी धैर्य नहीं था, जवाब यही होते हैं ना। आप किसी से लड़ाई झगड़ा कर लो, मुकदमा कर दो, कोर्ट केस कर दो, आप सोचो कि भाई उसको पनिशमेंट मिलना जरूरी है, या वो कर दे, तो उसमें भी यही होता है, भैया शुरुआत तो आप ही ने करी थी, शब्द यही होते हैं ना। तो अब परिणाम आप देख लीजिए। मतलब क्या है, दूसरे की, मतलब जिस चीज पर आपका अपना अधिकार है, जब उस पर कोई और दावा ठोक दे, वो है हाउस नंबर सिक्स। आपके साथ कुछ कॉन्स्पिरेसी हो जाए।
एट्थ हाउस क्या है? जो चीज में आपको सुख दिख रहा है, जिस चीज में आपको लाभ दिख रहा है, वही चीज आपके लिए सबसे दुखदाई बन जाए, वो है हाउस एट्थ। अब सेवंथ और एट्थ का रिलेशन किसी का बन गया चार्ट में, उसके साथ प्रॉब्लम क्या होती है? सबसे पहली प्रॉब्लम ये आती है कि जल्दी विवाह तय नहीं होता, विवाह में बड़ी परेशानी देता है सेवंथ एट का रिलेशन बनना। रिश्ते आते हैं, पूछते हैं, चले जाते हैं। उस केस में क्या होता है कि व्यक्ति की एज निकलती जाती है थोड़ी बहुत, क्योंकि आपको यहाँ आइडियल रिश्ता चाहिए होगा, यहाँ पे दबले दबे कुचले रिश्ते आते हैं, कोई कास्ट का नहीं आएगा, कोई रिलीजियस नहीं आएगा, कोई आपकी औकात का नहीं आएगा। मतलब जो एक प्रॉपर कॉम्पैक्टिबिलिटी होती है ना किसी व्यक्ति की, वो कॉम्पैक्टिबिलिटी के अकॉर्डिंग रिश्ते नहीं आते। बहुत पैसे वाले हो तो बहुत लो क्लास के रिश्ते आ रहे हैं, बहुत स्मार्ट हो तो बहुत बदसूरत रिश्ते आ रहे हैं, बहुत अच्छी आपकी हाइट है तो बहुत कम हाइट वाले रिश्ते आ रहे हैं, आप अच्छी पोजीशन पर तो अच्छी पोजीशन वाले रिश्ते नहीं आ रहे हैं। एट्थ हाउस इस तरह की आपको प्रॉब्लम देता रहता है बीच बीच में हमेशा। अब जिस व्यक्ति <laughs> जो आदमी की एक आइडियल एज है कि भाई तीस साल में मेरी शादी हो जाए, उनतीस साल में मेरी शादी हो जाए, अब इन सब चीजों के चक्कर में सही कॉम्पैक्टिबिलिटी ना मिलने के चक्कर में पांच छह साल डिले हो गया। तो पांच छह साल डिले हो जाए तो भैया एक बड़ा टास्क है विवाह होना, बहुत बड़ी आपका सपना बन गया वो तो, बहुत बड़ी परेशानी क्रिएट हो गई वो तो। और बड़ी उम्मीदें व्यक्ति पाल ले कि भाई अब तो विवाह हो, होने ही वाला है, भगवान ने चलो मुसीबतों से छुटकारा दिया, जिनसे शादी बदा नहीं थी उनसे नहीं हुई, अब हमारी शादी फाइनल, आपकी शादी हो गई छह सात साल की बड़ी सफलता के बाद। <laughs> और मन में लड्डू फूटा <laughs> कि भैया चलो अब लाइफ सेट, जो परेशानी थी पहले ही चली गई, अब परेशानी शुरू हुई है। अब आप कह रहे हो भैया इससे चलो शादी ना होती मेरी। मतलब कंडीशन क्या बनी, पहले तो शादी हो नहीं रही, सेवन एट का रिलेशन, अब शादी बड़ी पूजा पाठ करने से, बड़े ज्योतिषों के चक्कर लगाने से, बड़े देवी देवता मनाने से, बड़ा हाथ पैर जोड़ने से, और थोड़ा बहुत जो हमारी एक आइडियोलॉजी थी उसके हिसाब से चेंज करते हुए हम एक नतीजे पे पहुंचे कि चलो इस एवरेज फैमिली से, एवरेज लड़की या लड़के से हम शादी कर लेते हैं, ठीक है। अब उसके आने के बाद और चुनौतियां डबल ट्रिपल हो गई। आपने सोचा था भैया औरत आएगी, कपड़े धुलेगी, झाड़ू पोछा लगाएगी, खाना बना के खिलाएगी, अब वो कह रही मेरे पैर दर्द कर रहे, थोड़ा पैर भी दबा दो, और आज पैर बहुत दर्द कर रहा, रोटी भी बना लो। <laughs> नहीं तो मैं मैके चली जाऊँगी, तुम देखते रहिए हो। <laughs> ये है एट्थ हाउस की समस्या कि जिस चीज की आपने एक्सपेक्टेशन करी कि मेरे को यहाँ से सुख मिलेगा, और वो चीज आपके लिए बहुत बड़ा दुख बन गई। अब आप मना रहे हो भगवान ये इसको या तो मार डालो या हमें मार दो। अब आप कह रहे हो डिवोर्स दे दो, कह रहे डिवोर्स भी नहीं देगी। <laughs> शादी क्यों किया तुमने, दहेज प्रथा लगा देंगे, तुम्हारा जीवन नरक कर दे। अब ये तो भाई पति पत्नी की बात हो गई। <laughs> ठीक है, अब सारा सिनेरियो आप जोड़ लो। कोई पैसा कमाने का सोचा, किसी से अच्छी बाउंडिंग बनाने की सोची, कहीं कमाने का सोचा, कहीं किसी जॉब में आप बहुत एक्सपेक्टेशन किए, बॉस के साथ अच्छे संबंध बनाने की कोशिश की, थोड़े बहुत बन भी गए, बाद में प्रॉब्लम खड़ी हो गई। जितना प्रकार का दुख है जो भगवान श्री कृष्ण गीता में बोलते हैं ना, सारे दुख की जड़ तेरा मन ही है, वो सारा दुख एट्थ हाउस में ही समाया है। मैं आपको बहुत आसान भाषा में समझा रहा हूं, और जब आप इसको इंटरलिंक करोगे सिचुएशन जो कि त्यों ही मिलेगी आपको। बताने को कॉम्प्लिकेशन में कुछ भी दे सकता हूं आप, आपको एक कॉमन लैंग्वेज में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि प्रॉब्लम एट्थ हाउस देता कैसे है, सिक्स हाउस देता कैसे है, थर्ड हाउस देता कैसे। तो थर्ड हाउस क्या देगा? संघर्ष, चुनौतियां, ब्रेकेजेस। सिक्स हाउस क्या देगा? कॉन्स्पिरेसी। जिसका आप अच्छा करने की कोशिश करोगे वही आपको डस लेगा, जिसके साथ आप सही होने की कोशिश करोगे वही आपको गलत सिद्ध कर देगा, कॉन्स्पिरेसी। और एट्थ हाउस क्या है? एट्थ हाउस ये है कि जहां पे आपको सुख दिखेगा वहीं आपको दुख मिल जाए। क्लियर हो गई बात? रिलेशन आप बिल्ड कर लेना। अच्छा, कोई व्यक्ति दुख दे रहा हो लेकिन वो दुख आपको लग ना रहा हो, मन तक ना पहुंच रहा हो, तो भी वो दुख दुख नहीं लगता। लगता है क्या? अरे ठीक है यार, इनका नेचर है। अब माता पिता चाहे जैसे हों, तो हम लोग के लिए क्या है, हम तो उनकी नेचर से वाकिफ है ना बचपन से ही। यार अभी चिड़चिड़ कर रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, अभी शाम तक फिर सही हो जाएंगे, मन आहत नहीं हो रहा ना उससे। ठीक है, दो तमाचा मार भी दिया, पिता है हमारे, मन आहत नहीं हुआ ना, मन भी आहत होना चाहिए। और प्रॉब्लम कैसे क्रिएट होती, आपके जमीर को भी धक्का लगना चाहिए कि यार ये औरत होके पैर मजवा रही है, कपड़े धुलवा रही है, बर्तन धुलवा रही है, अब इतने बुरे मेरे दिन आ गए हैं, पति हो गया अब हम ये सब करेंगे, मतलब वहां पे ईगो भी आ रहा है ना। तो कौन सी समस्या आपके दिल को चोट पहुंचाएगी, कौन सी समस्या आपके मन को भी चोट पहुंचाएगी, और कौन सी समस्या आपके शरीर को भी, दुबले भी हो जाओ सोच सोच के, आपके शरीर को भी दुख पहुंचाएगी। ये तीनों सिनेरियो को कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। क्लियर हो रही बात? जैसे करियर में बताया वैसे ही एट्थ हाउस के भी विद रिस्पेक्ट टू कर लीजिए।
अब होता क्या है, जब आप किसी को प्रेडिक्शन दे रहे होते हो और जब आप केवल लगन कुंडली से दे रहे होते हो, तो क्लाइंट क्या बोलता है, हाँ हाँ सही है, ये सही नहीं है, हाँ सर ये सही है। और जब आप तीनों सिनेरियो को चेक करके बोलोगे ना, तो फिर वो हाँ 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 ही करेगा, स्विंग नहीं करेगा। और ये कमिटमेंट भी नहीं था, बट बहुत वीआईपी रूल दे दिया आपको। ये बहुत बड़ा टूल है, ये शायद किसी यूट्यूब चैनल पे भी आपको नहीं मिलेगा इस लेवल पर, ठीक है। अब ट्वेल्थ हाउस क्या है, बारहवां भाव क्या है? बारहवां भाव हानि का भाव। कौन सी हानि? किसी भी चीज की हानि। अगर फिफ्थ लॉर्ड का संबंध ट्वेल्थ से बन रहा है तो हो सकता है कोई ऐसी एजुकेशन पढ़ो जो आपके ही मतलब आपने बहुत हिम्मत करी कि भाई हम शेयर मार्केट पढ़ेंगे, और शेयर मार्केट आपने पढ़ भी लिया, घर में रखे थे आपके अस्सी लाख रुपए, अब आपको चुल मची कि हम तो इतना भैया पूरा शेयर मार्केट पढ़ के आए हैं, पांच साल हमने कठिन तपस्या करी है जंगलों में रह के, अब इस अस्सी लाख को सर ने बताया है कि अब आठ सौ करोड़ तो कम से कम कर ही सकते हैं इंट्राडे करके और चीजें करके। अब आप जुनून चढ़ गया कि अब अब करना है, और आप लग गए एकदम पूरा और लीप के बैठ गए अस्सी लाख रुपए। विद्या क्यों करी अर्जित? ताकि उससे कुछ लाभ होगा, कुछ धन कमाएंगे, कुछ घर धंधा चलेगा। और वो विद्या अर्जित करने के बाद वो विद्या खत्म हो गई, उस विद्या ने आपको ही खत्म कर दिया एक तरह से, आपके धन पर ही वार कर दिया उस विद्या ने। मतलब क्या हो गया, उस विद्या से हानि हो गई, हो गई नहीं हो गई? क्लियर हो पाई बात? या पंचम भाव आपकी बुद्धि है, ट्वेल्थ हाउस इन्वेस्टमेंट है, पंचम भाव आपकी नॉलेज है, ट्वेल्थ हाउस इन्वेस्टमेंट है। अगर आप इसको यूटिलाइज करना चाहो, ऐसे लोग ट्वेल्थ हाउस से रिलेटेड चीजों को बहुत जल्दी सीख लेते हैं। ये पॉजिटिव सिनेरियो भी है। जब जिस दिन मैं रेमेडी की क्लास लूंगा उस दिन थोड़ा बहुत हाउस यूटिलाइजेशन भी बताऊंगा आपको कि बिना उपाय किए भी कैसे उपाय होते हैं। क्लियर हो रही है कुछ बात? बड़ी मुद्दतों के बाद, बड़ी विनती करने के बाद, बड़े अनुष्ठान कराने के बाद, बड़ा भगवान देवी देवता को मनाने के बाद, बड़े प्रयास के बाद, बड़ी मेडिसिन खाने के बाद भगवान ने आपको एक औलाद दी और उसका रिलेशन बन गया फाइव ट्वेल्व से, फाइव और ट्वेल्व से। इंदिरा गांधी का चार्ट देखना सर, पता चला वो बच्चा ही आपके बीच में नहीं रहा। Twelfth house is loss, fifth house is your child. दोनों बच्चे मार दिए गए, मतलब हादसे में चले गए ना इंदिरा गांधी जी के। चेक करना चार्ट कि पांच और बारह का कोई रिलेशन बना है क्या? क्लियर हो रही है बात?
या पांचवा भाव बच्चा, बारहवां भाव विदेश, पांचवा भाव आपकी एजुकेशन, बारहवां भाव विदेश, ऐसे यूटिलाइज भी हो सकता है कि बच्चे का जन्म हुआ और जन्म होते ही विदेश में चला गया और विदेश में जाके उसको पढ़ना पड़ा, फाइव ट्वेल्व का कॉम्बिनेशन पॉजिटिव यूटिलाइज हो गया। और या पांच बच्चा, बारहवां भाव जो है वो लॉस, खत्म भी हो गया। क्लियर हो रही है बात कुछ? ठीक है, एक बात और बताते हैं, हर केस में तीसरा, आठवां, छठे का, बारहवें का रिलेशन बनना खराब भी नहीं होता, बहुत बड़ी उपलब्धि भी दे सकता। वो बेसिक का कॉन्सेप्ट नहीं है और इतनी जल्दी हो जाएगा, इतनी जल्दी मैं आपको इजीली समझा दूंगा, इतने कम समय का भी कॉन्सेप्ट नहीं है, है ना। लेकिन आपको एक बात बताएं, ये जो झमेले वाले हाउस है ना, थ्री सिक्स एट ट्वेल्व, जिसको अभी आप बहुत बुरा बोल रहे हैं, जब आपको पूरी ज्योतिष आ जाएगी ना तो आपको इन हाउसेस से मोहब्बत हो जाएगी। एट्थ हाउस हिस्ट्री का भी है, जो लोग हिस्ट्री क्रिएट करते हैं ना, इतिहास में जिनका नाम इंगित होता है ना, वो भी एट्थ हाउस वाले ही पर्सनैलिटी होते हैं। जो बहुत बड़ा इन्वेस्टर है, जो विदेश में ही जाके रह रहा है, विदेश में उसका सब कुछ चल रहा है, उसका ट्वेल्थ हाउस ही उसको रिजल्ट दे रहा होता है। मैं यहाँ बोल रहा हूँ आपका पैसा कोई नहीं देगा, लोग दूसरे के पैसे से पता नहीं कितना बन जाते हैं, वो भी छठा भाव है। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो कब ये हाउसेस आपको प्रॉफिटेबिलिटी देंगे, कब ये हाउसेस आपकी धज्जियां उड़ा देंगे, ये चेक करना भी एक टास्क है। और ये आपके सिलेबस का चैप्टर नहीं है, ये एडवांस का चैप्टर। आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो कि भाई ये चीज करने से ही आपको प्रॉब्लम आएगी और ये चीज करने से आपका डेवलपमेंट। मैंने अभी आपको क्या बोला, छठा भाव कॉन्स्पिरेसी का भी है ना, कॉन्स्पिरेसी से ही लोग हिट हो जाते हैं। एक अभी मतलब बिग बॉस का ओटीटी शो लॉन्च हुआ, उसमें एक पुनीत सुपरस्टार करके उसको बुलाया गया, उसको लोग लॉर्ड पुनीत भी बोलते हैं, और विद इन टेन आवर उसको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया कि आप बिग बॉस में नहीं रहेंगे।
बिग बॉस भी हिट हो गया उसके इस कदम से, और पुनीत के लगभग मेरे को लगता है दो तीन मिलियन थे सब्सक्राइबर या एक डेढ़ मिलियन, वो चार पांच मिलियन क्रॉस कर गए। वो इतना वायरल हो गया लड़का आज की डेट में, आप सब जो भी सोशल मीडिया में एक्टिव हो आप लोग देखे होंगे, इतना वायरल हो गया है कि मतलब हर चौथा पांचवा वीडियो कुछ दिन पहले उसी का आ रहा था, टीआरपी तक उसने गिरवा दी। अब ये भी तो एक स्ट्रेटजी है बिग बॉस वालों की, कॉन्स्पिरेसी से ही तो आदमी हिट हो जाता है, नहीं हो जाता? तो कौन सी कॉन्स्पिरेसी आपको ले डूबेगी और कौन सी कॉन्स्पिरेसी आपको टॉप पे लेके जाएगी? अगर आप में से कोई पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री को सुनता हो, गाने सुनता हो, तो उसमें एक एमी वे बंटाई करके एक रैपर है, उसकी और रफ्तार एक वो भी रैपर है, उसकी बड़ी कंट्रोवर्सी चली, और उस कंट्रोवर्सी में एमी वे बंटाई के जिसके मतलब लाख दो लाख चार लाख भी सब्सक्राइबर नहीं थे, इस समय मतलब टॉप सब्सक्राइबर वाला यूट्यूब चैनल है उसका सिंगिंग का। तो कॉन्स्पिरेसी आदमी को बर्बाद भी कर देती है और कॉन्स्पिरेसी महारत भी हासिल करवा देती है। समझ पा रहे हैं आप मेरी बात? ये क्लियर कर पाना एडवांस का पार्ट, या जो लोग केपी Astrology कर रहे हैं उनको भी बहुत अच्छे से समझाया जाएगा, और या जो पराशरी का एडवांस करेंगे उनके मतलब की चीजों की। समझ पा रहे हैं आप मेरी बात? एट्थ हाउस हिस्ट्री क्रिएट करने का, ट्वेल्थ हाउस किसी भी बड़ी अपॉर्चुनिटी को प्राप्त कर लेने का, जहां पे दुनिया को, एक बात बताओ, अभी क्या हुआ जब अडानी के शेयर डाउन हुए, 50%, 60%, 70% तक शेयर प्राइस के रेट चले गए, डाउन चले गए। जिन्होंने उसमें लगा के रखा था वो सब तुरंत भले लॉस कुछ भी हो, उन्होंने अपने पैसे निकालने चालू कर दिए, उनको लॉस हो गया। आपको पता है एंड में कुछ लोगों ने लगाया जहां हाई रिस्क था, अब जिसने 50% में लगाया, दो महीने में शेयर का price almost 30 to 40% jump कर गया। दो घटनाएं घटी अडानी के शेयर डाउन होने में। एक घटना ये घटी कि जो ऑलरेडी हाई वैल्यू पे प्राइस लेके, मतलब शेयर्स लेके बैठे थे, उनको, उनके दिमाग में जैसे ही अडानी का वो आया कि भाई ये कंपनी जा रही, डूब रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, उन्होंने अपने पैसे हटाने चालू कर दिए। 900 का प्राइस में शेयर खरीदा, 600-600 में बेचा, उसके लिए तो लॉस हो गया, उसके लिए तो लॉस हो गया। और किसी ने उसी समय जब सब बेच रहे थे उसी समय खरीदना चालू किया, उसी समय खरीदना चालू किया उसने। दो महीने के अंदर अंदर किसी का 2 करोड़ रुपए जो था वो 50 लाख भी नहीं बचा है, और किसी का 50 लाख जो है वो 4 करोड़ बन गया।
कुछ दिमाग में बात जा रही है आपकी? जा रही कुछ दिमाग में आपके बात? ये जो, ये ट्वेल्थ हाउस का खेल है कि कौन सा इन्वेस्टमेंट आपको बर्बाद कर देगा और कौन सा इन्वेस्टमेंट आपको आबाद कर देगा, पूरी जिंदगी बैठ के खिलाएगा। ये सूर्य कुंडली, चंद्र कुंडली, लगन कुंडली देख के क्लियर नहीं कर पाए। इसके लिए एडवांस कोर्स में जाना पड़ेगा। क्लियर हो रही है बात कुछ? मेरे में मत जाओ भाई, कहीं जाओ, मैं आपको क्लैरिफिकेशन दे रहा हूं। समझ पा रहे हो मेरी बात? क्लैरिफिकेशन दे रहा हूं कि जिस चीज को आप सबसे डिजास्टर बोलते हो किसी लाइफ का, सबसे खराब जिसको बोलते हो, वही चीज आपको सब कुछ दे रही होती है कभी कभी जीवन में। इसलिए कुछ भी अच्छा खराब नहीं है Astrology में। तीसरे भाव की बात होती है कि भाई तीसरा भाव खराब, तीसरा भाव खराब, तीसरा भाव खराब, बहुत मेहनत, बहुत परिश्रम, बहुत ये, बहुत संघर्ष, बहुत वो। जो लोग जितनी मेहनत करते हैं अपनी लाइफ में, एक एक उनकी लाइफ चेंज हो जाती है। पचास साल तक की उम्र तक नवाजुद्दीन सिद्दीकी को कोई नहीं जानता था, और जब उसको जान गया तो लोग पूजा कर रहे हैं इस समय उसके स्ट्रगल को ही लोग। अब जो हीरो की चपरासी, जिस आदमी की चपरासी बनने की औकात नहीं थी, वो आदमी हीरो बन के रोल प्ले कर रहा है। समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये थर्ड हाउस किसकी बैंड बजाएगा और किसको संघर्ष में इतना मजबूत कर देगा कि वो व्यक्ति टॉप पे बैठ जाएगा, ये तीसरा भाव ही निर्धारित करता है। तो ये एट्थ हाउस हिस्ट्री क्रिएटर है। सिक्स हाउस कि अगर पॉजिटिविटी मैं आपको बताऊं, एकाएक पब्लिसिटी, मार्केटिंग, ग्रोथ, वेल्थ दिलाने का एकमात्र हाउस है। ट्वेल्थ हाउस जो है वो लॉस का भी है, लेकिन कहीं दस रुपए आपका लगा और वो दस करोड़ में तब्दील हो गया, वो हाउस भी ट्वेल्थ है। किसके जीवन में ट्वेल्थ हाउस लॉस देगा, किस सिनेरियो के विद रिस्पेक्ट? अब आपके पास कोई क्लाइंट आ गया कि सर मैं इस शेयर मार्केट में पैसा लगाना चाहता हूँ, इस कंपनी में पैसा लगाना चाहता हूँ, इस जगह पे पैसा लगाना चाहता हूँ, इस प्रॉपर्टी में पैसा लगा, ट्वेल्थ हाउस की बात हो गई ना। अब आपको तो चौथा भाव दिख गया कि भाई चौथा भाव प्रॉपर्टी है, चौथा भाव ये है वो, आपने तो बोल दिया भाई चौथा भाव आ रहा है लगा दीजिए, लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं हुआ कि चौथा भाव पैसा देगा। चौथा भाव तो इन्वेस्टमेंट को दिखा रहा, उस इन्वेस्टमेंट के बाद क्या होगा? <laughs> आपने तो अभी इतना ही बताया ना कि भाई यहाँ इन्वेस्ट कर लो, उस इन्वेस्टमेंट के बाद क्या होगा, उसको तो चुल मची है, कीड़ा काट रहा है, वो तो कहीं ना कहीं लगाएगा ही। आप कह दोगे यहाँ लगाओ, यहाँ लगाएगा, लेकिन अब वो उसकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट हो जाएगा कि डिजास्टर पॉइंट हो जाएगा। इसके लिए कुछ और फंडामेंटल और रूल्स हैं। ऐसे ही टेंथ लॉर्ड किसी एक करियर फील्ड को बता रहा है, सेकंड लॉर्ड किसी एक करियर फील्ड को बता रहा है, किसी सोर्स ऑफ इनकम को जनरेट करता हुआ दिखा रहा है, पेसिंग इनकम को क्रिएट करता हुआ दिखा रहा है, दिखा रहा है। लेकिन वो मिलने के बाद कहीं ऐसा तो नहीं है कुछ और छूट जाए आपके हाथ से, आपके जीवन से, आपकी चीजों से। क्लियर हो रही है बात? तो इन सब चीजों पे भी जाना पड़ता है एस्ट्रोलॉजी। क्लियर हो रही है बात? इस पे जितना आप काम करोगे, ये जो आज का मैंने आपको कुंडली देखना बताया है, विश्लेषण कराना बताया है, मैं इसको एक एक हाउस भी लेके जा सकता था, दो दो हाउस भी लेके जा सकता था, लेकिन मैंने आपको पिन पॉइंट ही आज की क्लास में बताया है कि तीसरे भाव को कैसे यूज करना है, एट्थ हाउस को कैसे यूज करना है, सिक्स हाउस को कैसे यूज करना है, ट्वेल्थ हाउस को कैसे यूज करना है, कैसे कैसे यूज हो सकते हैं, वो भी सिनेरियो बता दिया। केवल लगन कुंडली के विद रिस्पेक्ट टू नहीं, चंद्र कुंडली, सूर्य कुंडली के विद रिस्पेक्ट टू भी चेक कर लीजिए एक बार, और उसको प्लान करके लिख लीजिए, भाई मेरा लॉस कहाँ हो सकता है, मेरे को अलर्ट कहाँ पे रहना है, कहाँ पे कॉन्स्पिरेसीज हो सकती हैं, कहाँ पे पेन हो सकता है, किस चीज के विद रिस्पेक्ट टू जीवन में संघर्ष हो सकता है, उनको मार करके रख ले, उनके लिए प्रिपेयर रहिए, और हो सके तो रेमेडी कुछ करिए। क्लियर है? ठीक है। जय Shri Ram to all, good night.